हेलो एवरीवन एंड नमस्कार सभी को। आज हम लोग फिजिक्स के polytechnic Jharkhand polytechnic previous year 2018 के फिजिक्स क्वेश्चंस को हम लोग आज हम लोग सॉल्व करेंगे। तो बिना लेट किए हुए चलिए हम लोग फिजिक्स का क्वेश्चंस देखेंगे आज कि कौन कौन किस तरह के क्वेश्चंस Jharkhand Polytechnic 2018 में क्वेश्चंस आए थे, उनका सोल्यूशन के साथ हम लोग आज देखेंगे और एनालिसिस करते हैं, ठीक है। तो चलिए बिना लेट किए हुए स्टार्ट करते हैं सॉल्व करना। तो आप ज़रूर इसको देख के एग्जाम देने जाएं, आपका बहुत फ़ायदा होंगे। तो चलिए लेट करने बिना लेट किए हुए स्टार्ट करते हैं फिजिक्स का Jharkhand Polytechnic 2018 की प्रीवियस ईयर फिजिक्स का क्वेश्चंस है। तो पहला क्वेश्चन आपका बोल रहा है क्या कि from the following phenomenon which can which can not be explained by assuming light always travel in straight line. ठीक है, तो इसमें जो बोला गया कि, कि हम किस फेनोमेनन के द्वारा नहीं डिटेक्ट कर सकते, एक्सप्लेन नहीं कर सकते हैं कि लाइट जो है मेरा स्ट्रेट में ट्रेवल कर रहा है। तो ये किससे हम नहीं कर सकते हैं, डिफ्रैक्शन से। सर डिफ्रैक्शन में क्या होता है कि ये आपका इस तरह का होता है, डिफ्रैक्शन में कॉन्ट्रास्ट और क्या बनता है, डिम लाइट बनता है। इसीलिए हम वहाँ पे क्या, वहाँ पे हम ये नहीं पता कर सकते कि लाइट स्ट्रेट में ट्रेवल कर रहा है या नहीं। तो किसमें, रिफ्लेक्शन में तो कर सकते हैं, रिफ्लेक्शन में भी कर सकते हैं, ट्रांसमिशन में कर सकते हैं, लेकिन डिफ्रैक्शन में हम नहीं कर सकते हैं। विवर्तन में हम ये नहीं पता लगा सकते कि लाइट मेरा जो प्रकाश है वो सीधी रेखा में चलता है नहीं। वो किससे नहीं कर सकते हैं डिटेक्ट, हम विवर्तन से या डिफ्रैक्शन, इंग्लिश में बोले तो डिफ्रैक्शन से। समझ में आ गया। अब आता है next question, question number 102। 102 आपका बोलता है क्या, 102 आपको बोलता है image formed by a plane mirror. तो प्लेन मिरर की इमेज जो बनता है सर, वो आपका जो इमेज प्लेन मिरर का वो साइज ऑफ इमेज जो होता है साइज ऑफ ऑब्जेक्ट के बराबर होता है। प्लेन मिरर में साइज ऑफ इमेज जो होता है साइज ऑफ ऑब्जेक्ट के बराबर होता है सर प्लेन मिरर में। और आपका जो अब आप राइट हैंड ये लेटरली इन्वर्टेड होते हैं, मीन्स कि आप अगर लेफ्ट हैंड हैंड होता है उठा रहे हो तो आपको लेफ्ट राइट लगेगा और राइट वाला पार्ट आपको लेफ्ट लगेगा। कहाँ पे, प्लेन मिरर में, ठीक है। हाँ, और जो डिस्टेंस होता है ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस जो आपके मिरर से होते हैं उतने ही दूरी पे इमेज भी होता है। तो कहाँ से, मिरर से सर। समझ में आ गया ये। और आपका जो इमेज बनता है वर्चुअल एंड इरेक्ट होता है, वर्चुअल एंड इरेक्ट होता है, नेचर जो होता है वर्चुअल एंड इरेक्ट होता है। तो यहाँ पे image formed by plane mirror, plane mirror के द्वारा जो इमेज बनता है double the size of the object नहीं, half the size of the object नहीं, same as the size of the object, हाँ साइज ऑफ ऑब्जेक्ट क्या होता है, सेम होता है, इमेज का जो साइज होता है साइज ऑफ the object के बराबर होता है। लेटरली इन्वर्टेड, हाँ ये भी पॉइंट आपका सही है कि आप राइट वाला वो लेफ्ट लगेगा और लेफ्ट वाला क्या राइट लगेगा, वो लेट उसे हम बोलते हैं लेटरली इन्वर्टेड।
तो कौन कौन सही है? थ्री और फोर आपका सही है। तो कौन ऑप्शन दिख रहा है आपका? ऑप्शन सी, सी दिख रहा है। सी जो होगा three and four are true. कौन स्टेटमेंट सही है? Three and four. तो समतल दर्पण में वस्तु के आकार से दुगना होगा? नहीं। वस्तु के आकार का आधा होगा? नहीं। वस्तु के आकार के बराबर आकार का होगा। मीन्स की हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट, जो आपका आकार ये ऑब्जेक्ट का होगा, वस्तु का होगा, वही आपका प्रतिबिंब का होगा। पार्श्वीय उल्टा, ठीक है, पार्श्वीय उल्टा, ये भी आपका पॉइंट सही है, थ्री और फोर भी पार्श्वीय उल्टा भी होता है। मीन्स कि थ्री और फोर सत्य है। क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएंगे सर। समझ में आ गया। अब चलते हैं next question, question number one hundred three. One hundred three आपको बोलता है क्या, what is the nature of the image obtained from surface of the spoon bulged outward and to what type mirror we can approximate it to. जो आपके, ठीक है, आपका जो मिरर आप क्या स्पून के बल्गिंग वाले पार्ट से आप देख रहे हो, ये स्पून है, स्पून के बल्गिंग वाले पार्ट से यहाँ से इमेज देख रहे हैं, तो इस वाले में इमेज तो देखोगे तो आपका इमेज कैसा लगेगा? इरेक्ट लगेगा। कैसा लगेगा? सीधा लगेगा। और क्या लगेगा आपका? और ये इरेक्ट सीधा लगेगा। और ये किस तरह का मिरर काम करेगा सर? ये बल्गिंग आउटवर्ड है तो किस तरह का मिरर लगेगा आपका? लगेगा किस तरह का? कन्वेक्स मिरर की तरह लगेगा। किस तरह का लगेगा? कन्वेक्स मिरर। तो क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी हो जाएंगे सर। तो आप जो स्पून के बल्गिंग वाले पार्ट से, आउटवर्ड पार्ट से देखोगे, उभरे हुए पार्ट से, तो आपका वो इमेज जो बनेगा वो इरेक्ट बनेगा सर, और आपका कन्वेक्स मिरर की तरह वो बिहेव करता है। किस तरह का मिरर का? कन्वेक्स मिरर का। क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी हो जाएंगे। तो चम्मच के बाहर की ओर उभरे हुए पृष्ठ से पर प्राप्त प्रतिबिंब की प्रकृति क्या होगी और इसे कौन से प्रकार के दर्पण के निकट माना जा सकता है। तो ये आपका जो उभरे हुए भाग जो रहेगा वो कैसा इमेज बनता है, यहाँ पे प्रतिबिंब जो बनता है वो सीधा इमेज बनता है सर। कैसा? तो प्रतिबिंब सीधा और काल्पनिक होता है। और जो ये मिरर किस तरह का मिरर दर्पण की तरह काम करेगा, ये आपका उत्तल दर्पण के जैसा काम करेगा। क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी हो जाएंगे, ऑप्शन सी हो जाएंगे। अब आता है next question, question number one hundred four. One hundred four बोलता है आपका क्या, an object is kept at infinite distance. एक ऑब्जेक्ट आपका इन्फिनाइट डिस्टेंस मतलब कि अनंत पे रखा गया है, produce a bright and sharp image. जो एक ब्राइट और शार्प इमेज बन रहा है on the screen kept at a distance x, जो आपका स्क्रीन कहाँ डिस्टेंस एक्स पे रखा गया है, in front of a concave mirror, concave mirror के फ्रंट में एक्स डिस्टेंस पे आपका स्क्रीन रखा गया है, वहां पे आपका शार्प और ब्राइट इमेज बन रहा है इन्फिनाइट ऑब्जेक्ट का। Then x is equal to, तो एक्स आपका क्या होगा ये हमें बताना है। रेडियस ऑफ कर्वेचर होगा, twice of the focal length होगा, focal length of the mirror होगा, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस होगा। क्या होगा? तो देखिए कनकेव मिरर, अवतल दर्पण, कौन दर्पण है सर? अवतल दर्पण। ऑब्जेक्ट कहाँ पे? इन्फिनिटी पे।
ऑब्जेक्ट कहाँ पे है, इन्फिनिटी पे, कहीं पे ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पे यहाँ पे है। तो आपका जो इन्फिनिटी पे ये पोल हो गया सर, ये आपका क्या पोल, ये ध्रुव हो गया, ये आपका प्रभारी, ठीक है, ये आपका प्रभारी ये हो गया, फोकस हो गया, प्रिंसिपल फोकस, ये आपका वक्रता का त्रिज्या हो गया, सेंटर ऑफ कर्वेचर हो गया, ठीक है। तो आपका अगर इन्फिनिटी पे ऑब्जेक्ट कहाँ पे, आपका जो अवतल दर्पण की वही वस्तु कहाँ रखा गया है, इन्फिनिटी पे रखा गया। जब हमें ये पता है कि सर ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पे होता है तो इमेज कहाँ बनता है, आपका फोकस पे बनता है। कहाँ पे बनता है, फोकस पे बनता है। और ये आपका ब्राइट और शार्प इमेज बन रहा है, तो ये कहाँ पे आपका कितना है, स्क्रीन कहाँ पे है, एक्स डिस्टेंस पे, जहाँ इमेज बन रहा है एक्स डिस्टेंस पे है। तो ये आपका एक्स किसके बराबर होगा सर, फोकल लेंथ के बराबर होगा, focal length of the mirror जो होगा उसके बराबर होगा। एक्स जो एक्स का डिस्टेंस जो होगा वो किसके बराबर, फोकल लेंथ के बराबर होगा, focal length of the mirror, focus दूरी, दर्पण की फोकस दूरी के बराबर हो जाएगा। क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएँगे। क्या हो जाएँगे, ऑप्शन सी। क्योंकि जब इन्फिनिटी पे ऑब्जेक्ट होते हैं तो इमेज कहाँ पे बनता है सर, आपका फोकस पे बनता है। और फोकस तो आपके पोल से जो एक्स का दूरी है फोकस का वो कितना है, फोकल लेंथ के बराबर है। जो मिरर का फोकल लेंथ होगा वही आपका एक्स का दूरी होगा सर। समझ में आ गया। <clears throat> अब आता है नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 105। 105 आपका बोलता है क्या कि select correct option from the following about nature and distance of the image formed by a plane mirror. कि आपको करेक्ट ऑप्शन आपको सिलेक्ट करना है प्लेन मिरर के बारे में, कि प्लेन मिरर के द्वारा जो इमेज बन रहा है उसका नेचर और डिस्टेंस, नेचर और डिस्टेंस। तो हमें क्या सर प्लेन मिरर के बारे में इतना पता है कि प्लेन मिरर का जो इमेज बनता है उसका नेचर क्या होता है, वर्चुअल एंड इरेक्ट होता है, वर्चुअल एंड इरेक्ट होता है। बोलते हैं इरेक्ट को क्या बोलते हैं, अपवर्ड होता है, ठीक है, अपवर्ड भी, ठीक, ये वर्चुअल एंड इरेक्ट होता है। और क्या बोल सकते हैं इसको, और नेचर तो पता चल गया आपका, डिस्टेंस ऑफ इमेज, जो डिस्टेंस होता है सर वो डिस्टेंस, डिस्टेंस ऑफ इमेज जो होता है वो किसके बराबर होता है, आपके, आपके ऑब्जेक्ट के जो डिस्टेंस है ऑब्जेक्ट के डिस्टेंस के बराबर होता है, ठीक है। तो आपका जो नेचर होगा वो वर्चुअल इरेक्ट होगा और same distance as object behind the plane mirror, और प्लेन मिरर के बिहाइंड है, ठीक है, जितना दूरी पे है उतना ही दूरी पे आपका क्या होगा, ऑब्जेक्ट का, ऑब्जेक्ट के डिस्टेंस के बराबर इमेज का डिस्टेंस होगा सर। तो आपका क्या हो जाएगा, virtual real inverted at the same distance as object in front of the plane, plane mirror, ठीक है। तो ये आपका ऑप्शन सही नहीं है। तो फिर क्या बोलता है, virtual erect and at the same distance as object behind the plane mirror, <clears throat> sorry. तो ये, अ, सेम डिस्टेंस और कहाँ पे बनेगा, Distance of image formed by, तो वर्चुअल इरेक्ट होगा, आपका नेचर वर्चुअल इरेक्ट हो जाएगा और सेम डिस्टेंस जितना ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस होगा उतना ही डिस्टेंस, डिस्टेंस ऑफ इमेज भी होगा, ठीक है। और कहाँ बनेगा, बिहाइंड दी प्लेन मिरर बनेगा सर। क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी आपका करेक्ट हो जाएगा। तो आपका जो इमेज आपका जो होगा प्रतिबिंब के समतल दर्पण के द्वारा, उसका प्रकृति जो होगा आभासी होगा, सीधा होगा, और आपका जो डिस्टेंस दूरी होगा सर, ठीक है, प्रतिबिंब का जो दूरी होगा वो समतल दर्पण के पीछे बनेगा और वस्तु की दूरी के समान दूरी पर होगा। क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएंगे। समझ में आ गया। अब आता है नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 106। 106 आपका बोलता है क्या कि to get virtual image of an object by a concave the object should be placed at. Concave mirror से, ठीक है, कनकेव, कनकेव मिरर या कनकेव, ठीक है, कनकेव मिरर से हमें क्या, कनकेव मिरर में to get virtual image of an object, object का क्या चाहिए, वर्चुअल इमेज चाहिए सर, किससे, कनकेव मिरर से, ठीक। तो ऑब्जेक्ट को कहाँ पे रखेंगे कि मेरा वर्चुअल इमेज बनेगा। तो ये आपका क्या क्या है, ये आपका प्रिंसिपल एक्सिस है, ये लाइन, ये लाइन प्रिंसिपल एक्सिस है सर, ये आपका पोल है सर, ये आपका फोकस है, ये आपका सेंटर ऑफ कर्वेचर है, ठीक है। तो आप ऑब्जेक्ट को कहाँ से वर्चुअल इमेज पाने के लिए, कनकेव मिरर में वर्चुअल इमेज पाने के लिए कहाँ पे आपका इमेज पोल और फोकस के बीच में, अगर ऑब्जेक्ट आपका पोल बिटवीन पोल और फोकस के बीच में है, ठीक है, पोल एंड फोकस के बीच में, तो इमेज आपका बिहाइंड the mirror बनता है सर, और आपका वर्चुअल एंड इरेक्ट होता है और इनलार्ज होता है, साइज जो होता है इनलार्ज होता है। तो कहाँ पे बनेगा, कहाँ पे रहेगा ऑब्जेक्ट आपका प्रिंसिपल फोकस और पोल के बीच में, between principal focus and pole. क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी हो जाएगा। तो एक अवतल द्वारा एक वस्तु का आभासी प्रतिबिंब प्राप्त करने के लिए वस्तु डैश रखी होनी चाहिए, कहाँ पे रखी होना चाहिए, पोल, मुख्य फोकस और ध्रुव के बीच में, मूल फोकस, मुख्य फोकस और ध्रुव के बीच में जब रखते हैं तो आपका अवतल दर्पण से जो इमेज बनता है सर, वो मेरा इमेज क्या होता है, वर्चुअल एंड इरेक्ट होता है, और आपका बिहाइंड the mirror होता है और क्या इनलार्ज होता है। समझ में आ गया, ऑप्शन क्या हो जाएगा, डी हो जाएंगे। अब आता है नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 107। 107 आपका बोलता है क्या, to get powerful, powerful parallel beam of light headlight of vehicle है। तो हमें एक पैरेलल बीम ऑफ लाइट हमें चाहिए, तो हेडलाइट जो व्हीकल्स का है हेडलाइट होना चाहिए, वो किस तरह का होना चाहिए, कनकेव मिरर की तरह होना चाहिए। किस तरह होना चाहिए, कनकेव मिरर होना चाहिए, कनकेव मिरर। तो कनकेव मिरर होगा तो क्या करेगा सर, आपके जो बल्ब है वो कहाँ पे रहेगा, फोकस पे रहेगा। बल्ब कहाँ रहेगा, फोकस पे। और यहाँ से जब रे यहाँ से जब रे, ठीक है, ये फोकस से निकलेगा तो रिफ्लेक्शन होने के बाद कनकेव में क्या हो जाएगा, पैरेलल हो जाएगा। क्या हो जाएगा, पैरेलल हो जाएगा, प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल हो जाएगा। और बीम लाइट आपका जो होगा वो कैसा होगा सर, पैरेलल होगा। ठीक है, तो कौन मिरर का यूज करते हैं, कनकेव मिरर का। तो powerful parallel beam of light हमको प्राप्त करने के लिए व्हीकल का हेडलाइट कैसा होना चाहिए, कनकेव मिरर की तरह होना चाहिए। तो प्रकाश की शक्तिशाली समांतर किरण पुंज प्राप्त करने के लिए वाहनों की हेडलाइट में क्या होता है, आपका अवतल दर्पण होता है। क्या होता है, अवतल दर्पण होता है। क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएंगे सर। अब आता है नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 108। 108 आपको बोलता है what type of mirror is used to get virtual and erect image always. हमें वर्चुअल आभासी और सीधा प्रतिबिंब प्राप्त करने के लिए किस प्रकार का, किस प्रकार, किस प्रकार का दर्पण यूज करते हैं, किस टाइप का मिरर यूज करते हैं, वो हमें बताना है। तो वर्चुअल एंड इरेक्ट दो ही में बनता है, तीन में बनता है, लेकिन ऑलवेज वर्चुअल एंड इरेक्ट पाने के लिए ऑलवेज, ऑलवेज लिखा हुआ है, तो हमें क्या कन्वेक्स मिरर में मिलता है सर। कन्वेक्स मिरर में हमेशा नेचर जो इमेज होता है वर्चुअल एंड इरेक्ट होता है, और आपका प्लेन मिरर में भी, प्लेन मिरर में, ये दोनों मिरर में हमेशा वर्चुअल एंड इरेक्ट इमेज बनता है। ठीक है, मीन्स की आभासी और आपका सीधा प्रतिबिंब प्राप्त होता है। तो कौन कौन दर्पण में, समतल दर्पण भी है और आपका कन्वेक्स मिरर भी है, उत्तल दर्पण भी है। तो क्या ऑप्शन हो जाएगा, बोथ ए एंड बी। क्या हो जाएगा, दोनों, ए एंड बी दोनों, दोनों ऑप्शन मीन्स की आपका ऑप्शन डी हो जाएंगे सर, ऑप्शन डी हो जाएगा। अब आता है नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 109। 109 आपका बोलता है if magnification M is equal to plus one point five. Magnification क्या है सर, प्लस वन पॉइंट फाइव है। प्लस मतलब आपका जो इमेज है सर वो वर्चुअल एंड इरेक्ट होगा। अब प्लस मतलब, प्लस मतलब वर्चुअल एंड इरेक्ट होगा। और 1.5 है मतलब आपका जो हाइट ऑफ इमेज है वो ग्रेटर देन क्या होगा, हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट होगा। इसका मतलब ये हम पता कर लिए। तो यहाँ से आपका क्या पता कर सकते हैं कि प्लस डेढ़ पॉइंट कि साइज ऑफ इमेज जो है सर साइज ऑफ ऑब्जेक्ट से क्या हो जाएगा, बड़ा होगा, और आपका जो इमेज होगा वो कैसा होगा, वर्चुअल इमेज होगा, मतलब कि आपका इमेज आभासी प्रतिबिंब होगा। मीन्स कि वस्तु का आकार जो है वो वस्तु का आकार जो है वो छोटा किसका, प्रतिबिंब का आकार से। तो क्या होना आपका दिख रहा है, कोई दिख रहा है ऑप्शन, ऑप्शन क्या दिख रहा है, ऑप्शन कौन दिख रहा है, ऑप्शन, ऑप्शन देख लो, option, option size of object is size of image, हाँ कौन दिख रहा है, size of image, size of object, size of object, size of object, size of image, तो यहाँ पे आपका जो मैग्निफिकेशन क्या बोले, पॉजिटिव मतलब वर्चुअल एंड इरेक्ट इमेज होगा, वर्चुअल एंड इरेक्ट इमेज हो गए, और आपका मैग्निफिकेशन कितना 1.5 है, मतलब हाइट ऑफ इमेज जो है सर हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट से बड़ा होगा। तो आपका कोई दिख रहा है यहाँ पे, तो साइज पहला ऑप्शन क्या है, size of image is equal to size of object and real image, तो ये आपका एकदम सही नहीं है। तो दूसरा देखो B option, size of image greater than size of object, तो ये तो आपका सही है, साइज ऑफ इमेज जो है साइज ऑफ ऑब्जेक्ट से बड़ा होता है, ये ठीक है, लेकिन रियल इमेज नहीं, क्या वर्चुअल इमेज बनता है, तो ये भी ऑप्शन क्या गलत हो गया। Size of object greater than size of image, ये आपका हो ही नहीं सकता वर्चुअल इमेज, ये भी आपका ऑप्शन साइज ऑफ ऑब्जेक्ट क्या है छोटा है, ऑब्जेक्ट का साइज छोटा है और इमेज का साइज बड़ा है, तो ये ऑप्शन आपका नहीं हो सकता, सी ऑप्शन भी गलत हो गया। Size of object is twice the size of, uh, size of the image and virtual image, ये भी आपका ऑप्शन। साइज ऑफ ऑब्जेक्ट जो वो ट्वाइस नहीं है किसका, साइज ऑफ इमेज का, ठीक है। Size of object is twice, size of object, size of object जो है सर, साइज ऑफ ऑब्जेक्ट जो है is twice the size of image, मतलब हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट जो है वो क्या है टू टाइम्स है, टू टाइम्स है किसका, टू टाइम्स है किसका, आपका हाइट ऑफ इमेज से, हाइट ऑफ इमेज से। मीन्स कि यहाँ से आप क्या कर सकते हो, यहाँ से जो है ए आपका, ए भी आपका नहीं हो सकता, क्योंकि हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट इमेज जो है वो ग्रेटर होना चाहिए किससे, height of size of object से। वर्चुअल इमेज तो बन रहा है, ए भी आपका ऑप्शन नहीं, तो आपका ऑप्शन क्या होना चाहिए था, size of image, size of image greater than size of object and virtual, and क्या होना चाहिए, वर्चुअल होना चाहिए था। तो यहाँ पे ऑप्शन बी अगर बोलोगे तो क्या वर्चुअल इमेज होना चाहिए था, तो यहाँ पे कोई भी ऑप्शन नहीं मिला सर, कोई भी ऑप्शन मेरे को नहीं मिला, तो आप इसका ऑप्शन कोई भी सही नहीं है, समझ आ गया। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 110। 110 आपका बोलता है क्या, a pe-, a pencil partially immersed in water, एक पेंसिल को क्या किए, पार्शली इमर्स्ड कर दिए वाटर में, ठीक है, वाटर में एक पेंसिल को डाल दिए, ठीक। आप बोलता है कि appears to be displaced at the interface of air and water, this is due to, तो आपका इंटरफेस, ठीक है, वो डिस्प्लेस्ड होता है at the interface of air and water, जहाँ पे वाटर और एयर है वहाँ पे क्या लगेगा, टूटा हुआ लगता है, कैसा लगता है, टूटा हुआ लगता है, बेंडिंग लगता है। तो ये किसके कारण होता है, रिफ्रैक्शन के कारण होता है। किसके कारण होता है सर, रिफ्रैक्शन के कारण होता है। क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी हो जाएगा। अपवर्तन के, अपवर्तन के कारण जल में आंशिक रूप से डूबी एक पेंसिल वायु और ज-, जल के अंतरापृष्ठ पर प्रतिस्थापित प्रतीत होती है। प्रतिस्थापित मतलब कि डिस्प्लेस्ड, वहाँ से लगता है कि वहाँ पे नहीं है, ठीक है। तो at the interface of air and water, तो दिस इज ड्यू टू किसके कारण होता है, रिफ्रैक्शन के कारण होता है। क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी हो जाएगा। ये रिफ्रैक्शन का क्या है, एग्जाम्पल है सर।
अब आता है नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 111। 111 आपका बोलता है कि arrange following in increasing order of their absolute refractive index. Refractive index को इंक्रीजिंग ऑर्डर में हमें सजाना है सर, हमें सजाना है। तो सबसे कम आपका वाटर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है और सबसे मैक्सिमम किसका, डायमंड का होता है। तो आपका सबसे क्या हो जाएगा, वाटर का सबसे कम होगा सर, उससे ज़्यादा ग्लास का होगा, फिर उससे ज़्यादा किसका, केरोसिन का होगा, उससे ज़्यादा किससे, केरोसिन का होगा, फिर उससे ज़्यादा किसका हो जाएगा, डायमंड का होगा। कोई आपका सीरीज ऐसे दिख रहा है, देखो आपका ऑप्शन डी दिख रहा है। सबसे कम वाटर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है, फिर उससे ज़्यादा ग्लास का होता है, फिर उससे ज़्यादा केरोसिन का होता है, फिर उससे ज़्यादा डायमंड का होता है। क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी हो जाएंगे। क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी। तो आप परिवर्तनांक, पूर्ण अपवर्तनांक के बढ़ते क्रम में लिखना है, तो सबसे कम जल का होता है, फिर कांच का होगा, फिर केरोसिन का होगा, फिर हीरा का होगा। क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी हो जाएंगे सर। क्या हो जाएंगे, ऑप्शन डी हो जाएंगे, ऑप्शन डी हो जाएगा। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। सॉरी 111 का जो arrange refractive index, absolute refractive index को इंक्रीजिंग ऑर्डर में सजाना है, तो सबसे कम वाटर का होता है, सबसे कम वाटर का होता है, फिर उससे ज़्यादा केरोसिन का होता है सर, फिर उससे ज़्यादा किसका, ग्लास का होता है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, फिर उससे ज़्यादा किसका, डायमंड का होता है। ये सीरीज होता है, आप याद रखिएगा, ठीक है, ये सीरीज होता है। सॉरी बाय मिस्टेक हम डी बताए, आपका क्या होगा, ऑप्शन ए होगा। क्या हो जाएगा, सबसे कम जल का होता है, फिर उससे ज़्यादा आपका केरोसिन का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है, फिर उससे ज़्यादा कांच का होता है, फिर उससे ज़्यादा हीरा का होता है। क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएंगे सर। क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए होगा। सॉरी, वेरी सॉरी आपको गलत बताने के लिए कि आपका ग्लास और केरोसिन में तो केरोसिन का सबसे कम होता है, फिर उससे ज़्यादा ग्लास का होता है। तो क्या हो जाएगा, वाटर का सबसे कम, फिर केरोसिन का, फिर ग्लास का, फिर डायमंड का। इस तरह से आपका इंक्रीजिंग ऑर्डर में होता है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। समझ आ गया। अपवर्तनांक जो आपका होता है उसका बढ़ते क्रम में लिखना है, तो सबसे कम जल का होता है, फिर केरोसिन का, फिर कांच का, फिर हीरा का, इस तरह से आपका इंक्रीज करता है। समझ आ गया। अब आता है नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 112। 112 बोलता है half power of the lens is related to focal length of the lens. तो पावर जो होता है सर वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है, इन्वर्सली या डायरेक्टली प्रोपोर्शनल बोल देते हैं क्या, one by F, one by F मतलब कि फोकल लेंथ का वन बाई एफ का, ठीक है, वन बाई फोकल लेंथ का वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, कौन, पावर सर। तो half power of lens is related to focal length of the lens, directly proportional to F नहीं, directly proportional to one by F S, ये आपका ऑप्शन सही है। वन बाई एफ से प्रत्यक्ष समानुपाती होता है। क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएंगे। समझ में आ गया। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 113। 113 आपका बोलता है कि power of lens suggested by ophthalmologist is plus two point five dioptre then, कि नेत्र विशेषज्ञ के द्वारा जो है, ठीक है, आंख के डॉक्टर ने आपका पावर का लेंस जो बताया, क्या बताया, plus two point five dioptre. Plus two point five dioptre मतलब आप क्या समझते हो कि मतलब आप ये पावर पहले क्या फोकल लेंथ कितना होगा, फिर इसकी प्लस मतलब क्या हो गया, प्लस बोल दिया, पावर अगर प्लस में है मतलब कि ये कन्वेक्स लेंस है। कौन लेंस है सर, कन्वेक्स लेंस है, कन्वेक्स लेंस है। लेंस पता चल गया कौन है, कन्वेक्स लेंस। तो कन्वेक्स लेंस तो आपका क्या ऑप्शन बी नहीं होगा और ऑप्शन डी नहीं होगा क्योंकि दोनों कनकेव लेंस है। तो आपका वो ए या सी में जो होगा आप देखना है। तो फिर क्या निकालना पड़ेगा, फोकल लेंथ निकालना पड़ेगा। तो पावर बराबर क्या होता है, one by one by one by क्या होता है सर, एफ होता है। एफ किसमें होना चाहिए, मीटर में होना चाहिए। तो क्या निकालना है हमें, एफ निकालना है। तो एफ इक्वल टू क्या लिख सकते हैं, वहां से वन बाई पी लिख सकते हैं। वन बाई पी लिखेंगे तो one by one by P कितना दिया हुआ है सर, टू पॉइंट फाइव दिया हुआ है। एक पॉइंट हटेगा यहाँ क्या जीरो बैठेगा, क्या हो जाएगा फाइव टू जा टेन और फाइव फाइव जा फाइव फाइव जा क्या हो जाएगा ट्वेंटी फाइव। मीन्स कि यहाँ से क्या आ गया टू बाई फाइव आ गया सर। टू बाई फाइव क्या आ गया आपका मीटर आ गया। किसमें चेंज करना पड़ेगा, सेंटीमीटर में दिया हुआ ना, सेंटीमीटर में चेंज करेंगे तो टू बाई फाइव। तो इसी तरह से two by five, two by five into क्या हो जाएगा हंड्रेड हो जाएगा। क्या हो जाएगा ट्वेंटी फाइव जा हंड्रेड, क्या आ गया यहाँ से ट्वेंटी टू जा ट्वेंटी इंटू टू क्या हो जाएगा आपका फोर्टी। कितना आ गया focal length sir, twenty forty centimetre आ गया। तो आपका क्या लेंस होगा, लेंस आपका कन्वेक्स लेंस होगा और फोकल लेंथ कितना हो जाएगा फोर्टी सेंटीमीटर। कौन दिख रहा है, ऑप्शन सी दिख रहा है, ऑप्शन सी आपका करेक्ट हो जाएंगे सर। समझ में आ गया। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 114। 114 आपका बोलता है the amount of light entering by the human eye is controlled by. जो आपका आंख में रोशनी घुस रहा है वो किसके द्वारा कंट्रोल किया जाता है, इरिस के द्वारा। किसके द्वारा, इरिस के द्वारा। ठीक है, पप्पिल को कौन कंट्रोल करता है, इरिस करता है। तो इरिस में जो आपका लाइट इंटर कर रहा है वो किसके द्वारा कंट्रोल किया जाता है, इरिस के द्वारा कंट्रोल किया जाता है। The amount of light entering the human eye is controlled by iris. मानव नेत्र में प्रवेश करने वाली प्रकाश की मात्रा डैश द्वारा नियंत्रित होती है। किसके द्वारा, परितारिका के द्वारा आपका जो है सर वो आपका लाइट को कंट्रोल करता है। अमाउंट ऑफ लाइट जो इंटर कर रहा है कौन कंट्रोल करता है, ह्यूमन आई में इरिस करता है, परितारिका करता है। समझ आ गया, ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। अब आता है नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 115। 115 बोलता है the eye defect in which far point shift nearer than infinity is. अगर आई डिफेक्ट है, किसी के पास आई के दृष्टि दोष है, ठीक है, इन विच उसका फार पॉइंट कहाँ पे आ जाए, नियर पॉइंट में आ जाए।
फार पॉइंट जो है वो कहाँ शिफ्ट हो जाए, nearer to then infinity, infinity से क्या नज़दीकी पे आ जाए तो इसे क्या हो गया है, मायोपिया हो गया, मतलब कि शॉर्ट साइटनेस हो गया। मीन्स कि उसको नज़दीक का दिख रहा है, दूर का नहीं दिख रहा है। मीन्स कि इन्फिनिटी मानो यहाँ से इन्फिनिटी से क्या नियरर आ गया, मीन्स कि उसको क्या शॉर्ट साइटनेस हो गया है सर। मीन्स कि उसका बीमारी क्या हुआ है, मायोपिया हो गया। क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएंगे, निकट दृष्टि दोष हो गया उसको। वह दृष्टि दोष जिसमें दूरस्थ बिंदु अनंत से निकट आ जाता है तो उसे क्या कहते हैं, निकट दृष्टि दोष कहते हैं सर। ऑप्शन क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। मीन्स कि उसका क्या जो दूर वाला देखने वाला है वो क्या नजदीक आ गया, ठीक है, उसको क्या बोलते हैं, निकट दृष्टि दोष कहते हैं, शॉर्ट साइटनेस कहते हैं, इसको दूसरा नाम से मायोपिया कहते हैं। और इसको सही करने के लिए कौन लेंस यूज करते हैं, कनकेव लेंस यूज करते हैं। कौन लेंस यूज करते हैं, कनकेव लेंस यूज करते हैं। अब आता है नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 116। 116 बोलता है a person holds newspaper far from his eyes to read it comfortably then he has, कि एक पर्सन जो न्यूज़पेपर पढ़ने के लिए देखे होंगे बूढ़ा लोग को, थोड़ा अपना आंख से थोड़ा दूर करके पढ़ते हैं, ठीक है, थोड़ा दूर करके पढ़ते हैं, मीन्स कि वो क्या कर रहे हैं कि उसको कंफर्टेबली रीड करने के लिए न्यूज़पेपर को क्या थोड़ा होल्ड करता है अपने आँख से दूर, मीन्स कि उसको, उसको क्या हुआ है, कौन दृष्टि दोष हुआ है, कौन है उसका आई डिफेक्ट हुआ है, तो उसे हाइपरमायोपिया हुआ है। मीन्स कि उसको नज़दीक का नहीं दिखता है और दूर का दिख रहा है, वो नज़दीक का मीन्स कि नियर पॉइंट को वो देख नहीं सकता, नियर का वो देख नहीं सकता और ये इन्फिनिटी का देख सकता है, ठीक है, उल्टा। तो इसका क्या हुआ है, हाइपरमायोपिया मेट्रोपिया हुआ है सर, हाइपरमेट्रोपिया। उसे क्या हुआ है, दूरदृष्टि दोष हुआ है, ठीक है, उसे दूरदृष्टि दोष हुआ है, मीन्स कि दूर का देख ले रहा है और नज़दीक का नहीं देख पा रहा है, ठीक है, समझ में आ गया। अब आता है नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 117। 117 आपका बोलता है क्या कि in dispersion of white light through glass prism, glass prism से क्या कर दिए, ग्लास प्रिज्म से क्या कर दिए सर, एक व्हाइट लाइट को, व्हाइट लाइट को it is observe that white light को डिस्पर्स करवा दिए, तो it is observe that violet colour bend more than and red colour bends less. तो ये ऑब्जर्व हुआ कि वहां से जब बेंड करवाए सर, ठीक है, डिस्पर्स करवाए एक वाइट लाइट को, वाइट लाइट को एक डिस्पर्स करवाए, ठीक है, तो ये देखा गया वहाँ पे जब क्या कि जो आपका वायलेट कलर है वो ज़्यादा बेंड किया, वायलेट कलर ज़्यादा बेंड किया और रेड कलर कम बेंड किया। मीन्स कि यहाँ से आप क्या कर सकते हो कि यहाँ से हम ये कर सकते हैं सर, जो वेवलेंथ था वायलेट कलर का वो लेस था, कम है किससे, वेवलेंथ ऑफ रेड कलर से, वेवलेंथ ऑफ रेड कलर से। तो यहाँ से हम ये कह सकते हैं कि वेवलेंथ ऑफ रेड कलर जो है वो आपका वायलेट कलर के वेवलेंथ से कम है सर। क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएंगे, ऑप्शन सी सही हो जाएगा कि वेवलेंथ ऑफ लाल ग्रेटर देन ज़्यादा होता है किससे, वेवलेंथ ऑफ बैंगनी से, इसीलिए आपका रेड कलर कम बेंड किया और आपका वायलेट कलर ज़्यादा बेंड किया सर। समझ में आ गया? तो क्या हो गया, ऑप्शन सी आपके सही हो जाएंगे।
अब आता है next question, question number, question number, question number one nine, one hundred eighteen, one hundred eighteen क्या बोलता है आपका? वन हंड्रेड एटीन बोलता है, वन हंड्रेड एटीन बोलता है what is the colour of sky viewed from surface of the moon. Moon के सरफेस से अगर स्काई को देखा जाए तो कैसा देखने में लगता है? ब्लैक। कैसा लगेगा? काला लगेगा। क्यों काला लगेगा सर? क्योंकि मून में एटमॉस्फेयर नहीं है, और जब एटमॉस्फेयर नहीं है तो वहाँ पे वाइट लाइट को तोड़ने के लिए, बिखरने के लिए कोई नहीं है, स्केटर करने के लिए कोई नहीं है। इसलिए मेरा जो आपका अगर मून से, अगर मून के सरफेस से अगर स्काई को देखा जाए तो कैसा लगेगा? ब्लैक लगेगा, काला लगेगा देखने में। कैसा लगेगा? काला लगेगा। कैसा लगेगा? ब्लू, काला लगेगा ना, तो ऑप्शन डी हो जाएगा, क्योंकि मून में एटमॉस्फेयर नहीं है सर, मून में एटमॉस्फेयर नहीं है। अब आता है next question, question number 119। 119 बोलता है an object of 5 centimetre in size is placed at a distance of 20 centimetre from concave mirror of focal length 15 centimetre, what is the nature of the image. कि बोला गया कि एक आपका कनकेव मिरर अवतल दर्पण है सर, कैसा दर्पण है? अवतल दर्पण है, अवतल दर्पण है, उसका प्रिंसिपल एक्सिस बना दिए। यहाँ पे पोल है सर, पोल है, यहाँ पे फोकस है, यहाँ पे फोकस है, यहाँ पे मान लेते हैं सेंटर ऑफ कर्वेचर है। अब बोलता है क्या कि एक आपका 5 सेंटीमीटर साइज का ऑब्जेक्ट है जो कनकेव मिरर से 20 सेंटीमीटर दूरी पर रखे हुए हैं। कितना? 20 सेंटीमीटर के दूरी पे उसको रखे हुए हैं। कितना? 20 सेंटीमीटर के दूरी पे यहाँ पे ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, ठीक है, ये ऑब्जेक्ट है। और फोकल लेंथ जो है सर, मिरर का फोकल लेंथ जो है, फोकल लेंथ, फोकल लेंथ जो है कितना है? 15 सेंटीमीटर है। कितना है? 15 सेंटीमीटर है। वो तो आप बोला है हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट कितना है? हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट जो दिया हुआ है 5 सेंटीमीटर दिया हुआ है। डाटा आपको इसी तरह दिया है, देखिए कैसे दिया है, आप ऐसे ही बताए हुए। What is the nature of the image, तो नेचर आपका इमेज का क्या होगा और साइज क्या होगा वो हमें बताना है। तो आप देखो आपका ऑब्जेक्ट कहाँ पे से कहाँ है, फोकस और सेंटर सेंटर ऑफ कर्वेचर के बीच में। तो आपका ऑब्जेक्ट कहाँ है? फोकस, फोकस में, ठीक है, फोकस, फोकस और आपका सेंटर ऑफ कर्वेचर के बीच में है ऑब्जेक्ट। अगर आपका ऑब्जेक्ट सेंटर ऑफ कर्वेचर और फोकस के बीच में होता है तो इमेज कहाँ बनता है सर? इमेज आपका बियॉन्ड, बियॉन्ड सी बनता है। कहाँ बनता है? बियॉन्ड सी बनता है, बियॉन्ड सी बनता है। और आपका क्या, जो आपका इमेज बनता है, इमेज जो बनता है वो कैसा नेचर होता है? रियल एंड इन्वर्टेड होता है सर। और साइज क्या होता है? इनलार्ज होता है। साइज क्या होता है? इनलार्ज होता है सर। जब ऑब्जेक्ट मेरा फोकस, फोकस और सेंटर ऑफ कर्वेचर के बीच में, देखो बीस पंद्रह सेंटीमीटर, फोकल लेंथ कितना है? 15 सेंटीमीटर, और ऑब्जेक्ट कहाँ रखा हुआ है? 15 सेंटीमीटर से पहले पहले रखा हुआ है, 15 सेंटीमीटर पहले रखा हुआ है ना, तो सेंटर ऑफ कर्वेचर कितना दूरी पे, रेडियस ऑफ कर्वेचर निकाल लो, वही हो जाएगा ना, सेंटर ऑफ पोल और सेंटर ऑफ कर्वेचर की भी दूरी क्या हो जाएगा, इसका डबल, 15 का डबल क्या हो जाएगा 30, 30 सेंटीमीटर हो जाएगा। मीन्स की रेडियस ऑफ कर्वेचर सेंटर कितना 30 सेंटीमीटर, मीन्स की फोकस अब आप मेरा कितना 20 सेंटीमीटर पे, ऑब्जेक्ट कहाँ रखा हुआ है 20 सेंटीमीटर, तो 15 और 30 के बीच में आता ना 20, तो 20 15 ये फोकस और सेंटर ऑफ कर्वेचर के बीच में हो गया। मीन्स की फोकस सेंटर ऑफ कर्वेचर के बीच में अगर ऑब्जेक्ट है तो इमेज कहाँ बनता है, बियॉन्ड सी बनता है, बियॉन्ड सी बनता है। इमेज कैसा होता है सर, इमेज का नेचर रियल एंड इन्वर्टेड होता है और साइज क्या होता है, इनलार्ज होता है। तो क्या दिख रहा है, ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएंगे, वास्तविक होगा, उल्टा होगा और साइज ऑफ इमेज क्या होगा, बड़ा होगा, क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएंगे सर। समझ में आ गया। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 120। 120 आपका बोला जाता है क्या, a light of wavelength 750 nanometre in air. जो आपका वेवलेंथ लाइट जो है, वेवलेंथ लाइट का वेवलेंथ है जो है, लाइट का वेवलेंथ वो कितना है सर, एयर में, एयर में आपका, एयर में आपका कितना है 750 नैनोमीटर है, 750 नैनोमीटर है, ठीक है। अब बोलता है कि air enters glass slab, enters glass slab of refractive index, refractive जो ग्लास स्लैब में एंटर कर रहा है, एयर से कहाँ जा रहा है, ग्लास स्लैब में जा रहा है। जो वाइट लाइट है आपका लाइट है वो आपका कहाँ से, आपका एयर से, एयर से आपका ग्लास स्लैब में जा रहा है। तो जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या है सर, ग्लास का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना है, 1.5 है, 1.5 है। तो हमें ये निकालना है कि change in wavelength of light, तो आपका वेवलेंथ ऑफ लाइट में कितना चेंज हुआ वो हमें बताना है। वेवलेंथ तो वे पहले क्या निकालेंगे, हमें निकालना पड़ेगा wavelength of, wavelength of light in glass, wavelength of light in glass में क्या होगा वो हमें निकालना पड़ेगा। तो क्या होता है सर फार्मूला, तो आपका refractive index in glass, refractive index in glass is equal to हो जाएगा, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ ग्लास हो जाएगा आपका क्या, आपका हो जाएगा, आपका हो जाएगा wavelength of, wavelength of wavelength of light in, wavelength of light in air, air by क्या हो जाएगा, wavelength of light in glass, ये फार्मूला हो जाएगा सर। तो आप यहाँ से क्या हमें पता है, आपका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पता है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना 1.5 पता है, इज इक्वल टू लेमडा आपका light of wavelength in air कितना है आपका 750 है सर, 750 नैनोमीटर है, nanometre by lambda G, lambda तो हमें ये निकालना है, ग्लास में कितना वेवलेंथ होगा वो निकालना है। तो lambda G is equal to हो जाएगा आपका क्या, 750, 750 बाय, बाय 1.5 सर, 1.5 ए जीरो, फिर हो जाएगा फिफ्टीन फाइव जा, फिफ्टीन फाइव जा क्या हो जाएगा सेवेंटी फाइव क्या आ गया, फाइव हंड्रेड आ गया। मतलब कि आपका वेवलेंथ, लाइट ऑफ वेवलेंथ कितना हो जाएगा आपका ग्लास में, आपका 500 नैनोमीटर हो जाएगा सर, 500 नैनोमीटर। क्या बोला, चेंज कितना आपका वेवलेंथ, लाइट का वेवलेंथ चेंज करेगा वो निकालना है। तो चेंज आपका निकालना है, change, change in wavelength, change in wavelength of light, of light कितना हो जाएगा, is equal to lambda of, lambda, lambda of light in air minus क्या हो जाएगा, lambda of light in glass is equal to क्या हो जाएगा, seven fifty, seven fifty nanometre, seven fifty nanometre minus lambda जी कितना निकाले सर, 500 नैनोमीटर निकाले, 500 नैनोमीटर निकाले। सब्ट्रैक्ट करेंगे सेवन फिफ्टी माइनस फाइव हंड्रेड कितना आ जाएगा, 250 नैनोमीटर आ जाएगा। कितना आ जाएगा, 250 नैनोमीटर आ जाएगा। तो कोई ऑप्शन दिखा, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। तो हमें ये याद रखना था, refractive index of any medium is equal to, is equal to light of wavelength in air by light of wavelength in glass या डेट मीडियम। ये आपका फार्मूला पता रहता तो यहाँ से हम निकाल लेते। फिर चेंज इन वेवलेंथ पूछा है तो दोनों में क्या करते हैं, सब्ट्रैक्ट कर देते, सब्ट्रैक्ट कर देते तो मेरा आंसर आ गया, क्या आ गया, ऑप्शन बी आ गया सर। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 121। 121 बोलता है देर आर टू लेंसेज, हमारे पास दो लेंस है, एक है आपका कन्वेक्स लेंस, कन्वेक्स है जिसका फोकल लेंथ 20 सेंटीमीटर है, मीन्स की focal length of convex lens क्या एफ वन मान लेते हैं, कितना है सर, कितना है, प्लस ट्वेंटी सेंटीमीटर होता है। कन्वेक्स लेंस का फोकल लेंथ की हमेशा पॉजिटिव होता है। और अनदर is concave of focal length कितना है, 25 सेंटीमीटर है। तो कनकेव लेंस जो होता है सर, कनकेव लेंस का फोकल लेंथ हमेशा नेगेटिव होता है, क्या हो जाएगा, माइनस ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर हो जाएंगे, माइनस ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर हो जाएगा। What is the focal length of the combination, तो फोकल लेंथ दोनों को कंबाइन कर देंगे तो उसका फोकल लेंथ क्या होगा वो हमें निकालना है सर। तो ये मानो कनकेव लेंस है और ये मानो मेरा, ये मेरा क्या है, ये मेरा, ये मेरा क्या है, ये आपका कनकेव लेंस है। दोनों को कंबाइन कर दिए तो आपका ये मान लेते हैं एफ है, तो एफ कैसे निकलेगा वो हमें बताना है। तो हमें क्या होता है सर, कॉम्बिनेशन में क्या करते हैं कि हम अल्जेब्रिक सम करते हैं। तो one by F equivalent equal to क्या हो जाएगा, one by F one, one by F one plus one by F two. आप क्या करेंगे, साइन के साथ हम वैल्यू रखते हैं, साइन के साथ हम वैल्यू रखते हैं सर, साइन के साथ हम वैल्यू रखेंगे, साइन के साथ वैल्यू रखेंगे तो one by F one, F one कितना है मेरा ट्वेंटी सेंटीमीटर है, तो वन बाई ट्वेंटी हो गया, plus one by one by F two कितना है सर, एफ टू मेरा माइनस ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर है, माइनस ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर रखती है। तो अब आगे यहाँ सॉल्व करेंगे तो क्या आ जाएगा, one by twenty, one by twenty minus one by twenty five, दोनों में एलसीएम निकालेंगे, दोनों का एलसीएम निकालेंगे तो कितना आएगा, दोनों का एलसीएम जब निकालेंगे सर तो हंड्रेड एलसीएम आएगा। क्या आएगा, हंड्रेड एलसीएम आएगा। कितना आएगा, हंड्रेड आएगा। आप देखो ट्वेंटी फाइव जा हंड्रेड, तो यहाँ क्या आ जाएगा, फाइव आ जाएगा, वन फाइव जा फाइव। फिर ट्वेंटी फाइव फोर जा हंड्रेड, तो वन फोर जा वन फोर जा फोर हो जाएगा। तो यहाँ से अब क्या आ जाएगा, फाइव माइनस फोर क्या गया, वन बाई क्या हो जाएगा सर, हंड्रेड हो जाएगा। अब देखो वन बाई एफ क्या इतना आ गया, वन बाई एफ मेरा कितना आ गया, वन बाई हंड्रेड आ गया सर, वन बाई हंड्रेड। आप क्या करते हैं, रेसिप्रोकल कर देते हैं, तो एफ is equal to क्या आ गया, हंड्रेड सेंटीमीटर आ गया। एफ is equal to कितना, हंड्रेड सेंटीमीटर आ गया। कोई दिखा, ऑप्शन बी हो जाएगा सर। क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएगा। तो समझ में आ गया। तो कॉम्बिनेशन का फॉर्मूला होता है वन बाई एफ, या पावर निकाल के पी इक्वल टू क्या करते हैं, P one plus P two कर देते हैं। ऐसे करो या ऐसे करो, जैसे करने का कर सकते हो। समझ में आ गया। अब चलते हैं next question, question number one hundred twenty two. Question number one hundred twenty two बोलता है if refractive index of water with respect to air, means कि आपका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, मेरा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स आपका water with respect to air कितना दिया हुआ है सर, मेरा दिया हुआ है फोर बाई थ्री दिया हुआ है, फोर बाई थ्री दिया हुआ है। Then the refractive index of air with respect to water, तो हमें पूछा क्या, refractive index of air with respect to water क्या होगा, ये हमें बताना है सर। तो हमें फार्मूला पता है, अगर फार्मूला पता होता तो हमें ये इजीली बना लेते हैं। क्या होता है कि refractive index of water with respect to air is equal to क्या हो जाता है मेरा one by one by one by आपका हो जाता है refractive index of air with respect to water. Means कि आप ये फार्मूला अगर है याद तो ये आप याद ऐसे रख सकते हो कि refractive index of medium one with respect to medium two is equal to क्या हो जाता है one by one by one by refractive index of medium two with respect to medium one. ये फार्मूला आप याद रखिएगा, वो इसी से ये बनेगा सर। तो यहाँ पे हमें क्या दिया हुआ है, हमें दिया हुआ है refractive index of water with respect to medium, with respect to air, क्या दिया हुआ है sir, four by three is equal to क्या हो जाएगा, one by one by refractive index of air with respect to water. यही तो हमें निकालना है। क्या करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर देंगे, तो ये इधर मल्टी डिवीजन में, उधर जाकर क्या हो जाएगा, लेफ्ट साइड में मल्टीप्लिकेशन में हो जाएगा। तो mu A, mu A with respect to water क्या हो जाएगा, is equal to आपका हो जाएगा, इधर डिवीजन थ्री डिवीजन में हो, उधर जाकर राइट साइड में क्या हो जाएगा मल्टीप्लिकेशन में, और फोर मल्टीप्लिकेशन में तो राइट साइड में जाकर क्या हो जाएगा डिवीजन में। क्या आ गया, थ्री बाय फोर आ गया। कोई दिखा, कोई दिखा, ऑप्शन बी दिखा सर, ऑप्शन बी क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएंगे। समझ आ गया। अब चलते हैं next question, question number one hundred twenty three.
123 बोलता है a person requires a lens of power minus zero point five zero dioptre, so where is is far point. तो उसका फार पॉइंट कहाँ पे होगा हमें ये बताना है सर। इसका फार पॉइंट कहाँ होगा ये हमें बताना है, ठीक है। तो इसका फार पॉइंट क्या होगा ये हमें बताना है। तो यहाँ से पहले पावर पता चल गया, कौन कौन लेंस है, कनकेव लेंस है। कौन लेंस है, कनकेव लेंस है, कनकेव लेंस है, कनकेव लेंस है। तो पावर इज इक्वल टू क्या हो जाएगा sir, power is equal to one by F हो जाता है। तो यहाँ से एफ निकलेगा one by F, F is equal to क्या हो जाएगा, वन बाई पी हो जाएगा, वन बाई पी हो जाएगा, वन, वन बाई क्या हो जाएगा, one by minus zero point five dioptre हो जाएगा। ये ऊपर चला गया तो ये क्या जीरो हो जाएगा। एफ इज इक्वल टू क्या हो जाएगा सर, माइनस टू मीटर हो गया, माइनस टू मीटर हो गया। तो फार पॉइंट उसका क्या हो जाएगा, टू मीटर हो जाएगा। कितना हो जाएगा, टू मीटर हो जाएगा सर, ठीक है। तो इसका फोकल लेंथ कितना, टू मीटर आ गया, टू मीटर आपका माइनस टू मीटर आ गया। अब हमें क्या निकालना है, फार पॉइंट निकालना है। उसका फार पॉइंट कहाँ पे होगा, तो फार पॉइंट कहाँ जाएगा, टू मीटर पे हो जाएगा। कितना दूरी पे हो जाएगा, टू मीटर पे। ऑप्शन क्या हो जाएगा, सी हो जाएंगे। ऑप्शन क्या हो जाएंगे, सी हो जाएंगे। समझ में आ गया। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो इसका पावर कहाँ शिफ्ट हो गया, इसका जो फार पॉइंट है वो दो मीटर पे आ गया। मीन्स कि उसका जो रेंज हो गया दो मीटर तक, उसका जो फार पॉइंट हो गया कितना, टू मीटर हो गया। समझ में आ गया, उसका फार पॉइंट टू मीटर हो गया सर, कितना, टू मीटर हो गया। अब आता है नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 124। 124 आपका बोलता है, क्या बोलता है कि near point of an eye suffering from long sightedness is. Long sightedness मतलब जो दूर का देख सकते हैं और नज़दीक का नहीं देख सकते, उसे हाइपरमेट्रोपिया भी कहते हैं। तो नियर पॉइंट उसका क्या हो जाता है, greater than, greater than 25 centimetre, 25 centimetre से वो बड़ा हो जाता है, मीन्स कि 25 सेंटीमीटर से उसका नियर पॉइंट है सो वो दूर चला जाता है, ठीक है। तो उसे क्या कहते हैं, लॉन्ग साइटनेस कहते हैं। क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएगा। क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएंगे सर। दूरदृष्टि गो, गो, दोष ग्रसित एक नेत्र का निकट बिंदु है जहां क्या हो जाएगा, ग्रेटर देन 25 सेंटीमीटर, 25 सेंटीमीटर से क्या हो जाएगा, बड़ा हो जाएगा, तो उसे हम नियर क्या बोलते हैं, लॉन्ग साइटनेस कहते हैं। अब आता है नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 125। 125 बोलता है when 1 joule of work is done in moving a charge of 1 coulomb from one point A to another point B in an electric circuit, then it refers to the following. कि ये 1 किलो जूल, 1 जूल वर्क डन हो रहा है जब एक कूलम चार्ज को पॉइंट ए से पॉइंट बी ले जाने में इलेक्ट्रिक सर्किट में ले जा रहे हैं, तो उसे क्या कहते हैं, उसे कहते हैं 1 volt of potential difference between point A and B. A और बी के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस कितना है, एक वोल्ट है। ये मीन्स कि एक वोल्ट का क्या है, पोटेंशियल डिफरेंस का डेफिनेशन है सर। क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएंगे। तो एक विद्युत सर्किट में एक कूलम आवेश को बिंदु ए से बिंदु बी तक ले जाने में एक जूल कार्य होता है, तो वह निम्नलिखित से संदर्भित है। किससे संदर्भित है, ये बिंदु ए और बी के बीच में का क्या बता रहा है, एक वोल्ट का विभवांतर बता रहा है सर। क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएंगे। समझ आ गया, एक वोल्ट का डेफिनेशन है। अब आता है नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 126। 126 बोलता है according to Ohm's law V is equal to I R. आपका पोटेंशियल डिफरेंस जो है इज इक्वल टू क्या होता है, करंट इनटू रेजिस्टेंस होता है। तो आप यहां से क्या कर सकते हो कि सर V जो है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू क्या होता है, करंट होता है। अकॉर्डिंग टू ओम्स लॉ बोले थे आपका पोटेंशियल डिफरेंस जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू किसका होता है, करंट होता है। क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी दिख रहा है, ऑप्शन डी क्या हो जाएगा, करेक्ट, करेक्ट हो जाएगा सर, सही रहे होगा ऑप्शन। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 127। One which of the following factor resistance of the wire depend. तो रेजिस्टेंस जो वायर, रेजिस्टेंस, वायर का रेजिस्टेंस किस पे किस पे डिपेंड करता है, किस फैक्टर पे डिपेंड करता है, तो ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू लेंथ का, लेंथ पे डिपेंड करता है सर। ये inversely proportional, inversely proportional to area of cross section, फिर वो टेम्परेचर पे भी डिपेंड करता है sir, nature of the material पे भी डिपेंड करता है। ये चार पे आपका रेजिस्टेंस डिपेंड करता है। तो area of the cross section इस पे डिपेंड करता है, लेंथ पे भी डिपेंड करता है, टेम्परेचर पे भी डिपेंड करता है। तो क्या हो जाएगा, ऑल ऑफ the above, क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी हो जाएगा सर, ये उपयुक्त सभी। तो तार का प्रतिरोध निम्नलिखित में से किस कारक पर निर्भर करता है, तो अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल उस पर भी डिपेंड करता है, लंबाई पे भी करता है, तापमान में भी करता है। क्या हो जाएगा, उपयुक्त सभी सही है। क्या हो जाएंगे, ऑप्शन डी हो जाएंगे। अब आता है नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 128। 128 आपका बोलता है क्या कि device use to regulate the current in an in a electric circuit में से कि कौन डिवाइस जो रेगुलेट करंट को इलेक्ट्रिक सर्किट में करंट को रेगुलेट करने के लिए कौन डिवाइस का यूज किया जाता है, रियोस्टेट का यूज किया जाता है सर। ये आपका, ये आपका वेरिएबल रेजिस्टेंस होता है, रियोस्टेट का यूज किया जाता है कि कितना करंट हमको फ्लो करवाना है इलेक्ट्रिक सर्किट में, वो रेगुलेट करवाने के लिए कौन डिवाइस का यूज किया जाता है, रियोस्टेट का यूज किया जाता है। किसका, वेरिएबल रेजिस्टेंस का यूज किया जाता है। क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएंगे। तो एक विद्युत सर्किट में विद्युत धारा को नियमित करने के लिए प्रयोग किए जाने वाले यंत्र है क्या है, धारा नियंत्रक। क्या है, धारा नियंत्रक है। क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएंगे, ऑप्शन सी हो जाएगा। वेरिएबल रेजिस्टेंस को यूज किया जाता है, ठीक है। अब आता है नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 129। 129, across a metallic conductor of non uniform cross section, ठीक है, आपका जो मेटालिक कंडक्टर का जो एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन है वो नॉन यूनिफॉर्म है। नॉन यूनिफॉर्म मतलब ये आपका डिक्रीजिंग इस तरह करके होगा।
ऐसे मोटा होगा पहले, फिर ऐसे हो जाएगा, ये आपका क्रॉस सेक्शन, ठीक है। तो एक constant potential difference is applied, उसमें क्या जो पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाइड है सर वो कांस्टेंट है, ये मानो भी अप्लाइड है, ठीक है, ये कितना भी अप्लाइड है, तो करंट कितना आ ही जाएगा। अब बोलता है कि the quantity which remains constant along the conductor is, तो कौन आपका ये आपका कांस्टेंट वहां पे रहेगा वो हमें बताना है। जो एरिया पे डिपेंड नहीं करेगा वो आपका कांस्टेंट रहेगा, तो करंट आपका एरिया पे डिपेंड नहीं रहता है सर। ये, ये, आ, current is, current is independent, independent from area of cross section. Area of cross section से ये क्या है, फ्री है, तो क्या करंट आपका रेजिस्टेंस जो है इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू एरिया होता है, तो ये एरिया पे क्या करेगा, डिपेंड करेगा। इलेक्ट्रिक फील्ड भी जो है एरिया पे डिपेंड करता है सर। फिर आपका करंट डेंसिटी भी क्या होता है, आई बाई ए होता है, J is equal to I by, ठीक है, J is equal to I by A होता है, ये भी एरिया पे डिपेंड करता है। तो रेजिस्टेंस भी एरिया पे डिपेंड करता है, इलेक्ट्रिक फील्ड भी एरिया पे डिपेंड करता है, करंट डेंसिटी भी एरिया पे डिपेंड करता है। कौन करंट एरिया पे डिपेंड नहीं करता है, करंट क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएगा। तो असमान अनुप्रस्थ काट के एक धात्विक चालक में एक स्थिर विभवांतर लगाया गया है, संपूर्ण चालक में जो मध्य स्थिर रहता है क्या रहता है, विद्युत धारा उसमें अस्थिर रहता है सर। कांस्टेंट कौन रहता है आपका, करंट आपका अस्थिर रहता है। अब आता है नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 130। 130 आपका बोलता है इन दी सर्किट बिलो, एक आपका सर्किट दिया हुआ है बिलो में, देखिए इसमें आपका एक रेजिस्टेंस है, एक एम मीटर है, एक वोल्ट मीटर है। वोल्ट मीटर पैरेलल कनेक्टेड है और एम मीटर आपका सीरीज में कनेक्टेड है। तो the volt meter reading are 6 ampere, ठीक है, एम मीटर जो रीडिंग कितना कर रहा है, 6 एम्पियर कर रहा है, मीन्स करंट कितना है, 6 एम्पियर है, और वोल्टेज कितना है सर, पोटेंशियल डिफरेंस 12 वोल्ट है, ठीक है। वोल्ट मीटर कितना रीडिंग कर रहा है, 12 volt respectively. Then the value of resistance R, तो रेजिस्टेंस आर का वैल्यू क्या होगा, आर is equal to क्या हो जाएगा, तो we by क्या होता है फार्मूला सर, आई होता है, पोटेंशियल डिफरेंस बाय करंट होता है, विभवांतर बाय क्या हो जाता है, विद्युत धारा होता है, प्रतिरोधक बराबर। तो आपका विभवांतर कितना है, पोटेंशियल डिफरेंस 12 वोल्ट है सर, बाय करंट कितना है आपका, विद्युत धारा कितना है, 6 एम्पियर है, तो क्या हो जाएगा, सिक्स टू जा ट्वेल्व, क्या आ गया सर, टू एम्पियर, टू ओम आ गया। कोई दिखा, ऑप्शन सी दिखा, ऑप्शन सी क्या हो जाएंगे, करेक्ट हो जाएंगे, ऑप्शन सी क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 131। 131 बोला जाता है आपका क्या, in a conductor 1500 coulomb of charge enter. कोई कंडक्टर है, मान लो एक कंडक्टर है सर, एक कंडक्टर है, इस कंडक्टर से क्या हुआ, 1500 कूलम चार्ज इंटर किया, और 1500 कूलम चार्ज क्या हुआ, बाहर एग्जिस्ट किया, ठीक है, बाहर इन फाइव मिनट। टाइम कितना है सर, टाइम आपका फाइव मिनट है। पाँच मिनट में वो पंद्रह सौ कूलम आपका एक एंड से क्या किया, इंटर किया, यहाँ से इंटर किया और यहाँ से क्या दूसरे एंड से क्या किया, एग्जिस्ट किया। कितना, जितना इंटर करेगा सर उतना ही तो बाहर निकलेगा, यही बात है ना। तो क्यू कितना हो गया, क्यू मेरा पंद्रह सौ कूलम हो गया। टाइम कितना हो गया, पाँच मिनट हो गया। कितना मिनट में एग्जिस्ट करता है, पाँच मिनट में बाहर निकलता है। देन करंट इज, तो उसमें करंट कितना होगा, तो टाइम को पहले किसमें ऐसा यूनिट में चेंज करना पड़ेगा। तो पाँच मिनट को पहले किसमें चेंज करेंगे, सेकेंड में। फाइव इंटू क्या हो जाएगा, सिक्सटी हो जाएगा। वन मिनट में कितना सेकेंड, सिक्सटी सेकेंड। तो फाइव इंटू क्या हो जाएगा, सिक्सटी। तो फाइव इंटू सिक्सटी क्या हो जाएगा, थ्री हंड्रेड सेकेंड हो जाएंगे सर, थ्री हंड्रेड सेकेंड हो जाएगा। तो यहाँ अब निकालना हमें क्या, करंट निकालना है। तो I is equal to क्या होता है, करंट बराबर होता है चार्ज बाय टाइम होता है, चार्ज बाय टाइम होता है। तो क्यू कितना है सर, पंद्रह सौ कूलम है, पंद्रह सौ कूलम है। बाय टाइम कितना है सर, टाइम मेरा तीन सौ है। तो जी दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, थ्री फाइव से क्या हो जाएगा, फिफ्टीन हो जाएगा। करंट मेरा कितना आ गया, फाइव एम्पियर आ गया। करंट कितना आ गया सर, फाइव एम्पियर आ गया। कोई दिखा, ऑप्शन बी दिखा, ऑप्शन बी क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएंगे। ऑप्शन बी क्या हो जाएंगे, करेक्ट हो जाएगा। समझ में आ गया। अब चलते हैं next question, question number one hundred thirty two. One hundred thirty two बोलता है कि two wires of same material, means कि इसका रेजिस्टिविटी क्या हो गया, सेम है sir, having length and radii in the ratio, आपके लेंथ और रेडियाई उसके रेशियो में दिया हुआ है, वो ठीक है, एंड एंड ठीक है, लेंथ का रेशियो जो है थ्री इज टू फोर है और रेडियाई का जो रेशियो है दो वायर का वो थ्री इज टू टू है respectively, are connected in parallel, दोनों को किसमें कनेक्टेड है, पैरेलल में। A battery of six volt, six volt battery के से वो कनेक्टेड है। द रेशियो ऑफ करंट, तो करंट का रेशियो क्या होगा, हमें ए निकालना है सर। तो मानो कि ये आपका एक रेजिस्टेंस है, पहला रेजिस्टेंस, और ए आपका जो है ये दूसरा रेजिस्टेंस है, ठीक। एक इससे वोल्ट कनेक्शन है आपका सिक्स वोल्ट बैटरी से कनेक्टेड है, सिक्स वोल्ट बैटरी से कनेक्टेड है, सिक्स वोल्ट बैटरी से। ये मानो आर वन है सर, ये मानो are to है, दो रेजिस्टेंस है। इससे क्या करंट मानो आई निकल रहा है, इसमें क्या हो गया I one मान लेते करंट है। पैरेलल में करंट डिफरेंट होता है, दोनों करंट आपका डिफरेंट होता है, आपका अलग अलग करंट क्या करता है अलग होता है, लेकिन वोल्टेज सेम रहता है, कांस्टेंट रहता है। समझ में आ गया। अब देखो यहाँ से रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस का जो आपका रेशियो दिया हुआ है सर, मानो कि एल वन मेरा, एल वन मेरा थ्री एक्स है, थ्री एक्स है, तो एल टू मेरा कितना हो जाएगा, एल टू मेरा कितना हो जाएगा, एल टू दूसरा का लेंथ कितना हो जाएगा, फोर एक्स हो जाएगा। फिर मानो कि मेरा, मेरा, मेरा क्या, मेरा जो ये, ये रेडियाई, रेडियस मान लेते हैं आर वन जो है मेरा रेजिस्टेंस आर वन का जो रेडियस है वो मान लेते हैं थ्री एक्स है, थ्री एक्स है, तो मेरा ये are to जो मेरा रेजिस्टेंस टू का रेडियस are to जो हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, two x, two x, two y मान लेते हैं, वाई मान लेते हैं इसको, थ्री वाई है तो ये क्या हो जाएगा, टू वाई हो जाएगा। समझ आ गया। अब देखो क्या निकालना है, पहले आर वन निकाल लेते हैं सर। तो R one, R is equal to क्या होता है, resistance is equal to R rho, rho L by A होता है, यही होता है ना। तो यहाँ से हम निकालते हैं, फार्मूला यूज करेंगे, फार्मूला यूज करेंगे तो R one is equal to हो जाएगा sir rho into L one by A one, A one, A one को क्या करते, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन क्या हो जाएगा, ए बराबर क्या हो जाएगा, यूज करेंगे पाई आर स्क्वायर यूज करेंगे, पाई आर स्क्वायर यूज करेंगे। तो यहाँ से, यहाँ से हम क्या कर सकते हैं, यहाँ से हम लिख सकते हैं रो एल को, एल वन को क्या लिख सकते हैं, three x, three x by pi, pi R one square, R one square की जगह पे क्या लिख सकते हैं, थ्री वाई का स्क्वायर हो जाएगा, थ्री वाई का क्या हो जाएगा, स्क्वायर हो जाएगा सर। ऐसे ही रहने देते हैं। फिर आप क्या करते हैं, are to निकाल लेते हैं। Are to क्या हो जाएगा, rho into, rho into L two by A two हो जाएगा, यही होगा। अब यहाँ से निकालते हैं rho L two, L two कितना है सर, एल टू मेरा, एल टू मेरा फोर एक्स है, फोर एक्स लिख दिए, फोर एक्स बाय बाय। आप देखो ए कितना, ए टू, ए टू कितना हो जाएगा, ए टू मेरा पाई are to square हो जाएगा, तो pi into, into R two, R two कितना है, टू वाई, टू वाई का क्या हो जाएगा सर, स्क्वायर हो जाएगा, टू वाई का स्क्वायर हो जाएगा। मेरा आर वन are to पता चल गया इस टर्न में। अब हमें जहाँ पता है कि करंट जो होता है वो अगर दो रेजिस्टेंस दिया हुआ है तो क्या होता है, I one by I two, I one by I two, I one को क्या लिख सकते हैं सर, I one current निकालना है तो पोटेंशियल डिफरेंस तो सेम एक ही होता है, बी होता है, बी होता है। तो I one यहाँ से निकालेंगे तो I one क्या हो जाएगा, I one equal to हो जाएगा we by are one हो जाएगा सर, we by are one हो जाएगा। और आई टू हम जब निकालेंगे, आई टू, आई टू निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, we by are to हो जाएगा, we by are to हो जाएगा, यही होगा ना। आप क्या करते हैं यहाँ पे I one और आई टू को डिवाइड कर देते हैं। I one और आई टू को डिवाइड करेंगे तो क्या हो जाएगा, I one by I two is equal to V by R one, V by R one by V by R two हो जाएगा। वी से भी क्या हो गया, कैंसिल हो गया सर। यहाँ से फिर क्या लिख सकते हैं, R two by R one लिख सकते हैं, R two by R one लिख सकते हैं, R two by R one लिख सकते हैं। तो आप देखो are to, are to के जगह पे हम क्या रख सकते हैं यहाँ पे, rho, rho into four x, four x Four x by by क्या रख सकते हैं, pi pi into two y का स्क्वायर बाई आर वन की जगह पे क्या रख सकते हैं, rho rho three x by pi into three y का होल स्क्वायर। आप देखो इसको कट करते हैं, कट करेंगे, कट करेंगे, रो से रो कैंसिल, पाई से पाई कैंसिल, एक्स से एक्स कैंसिल, वाई से वाई कैंसिल, ठीक है। आप देखो आगे, आगे क्या बचा, देखो यहाँ ध्यान से, ध्यान से देखना, four by two, four by four, two का स्क्वायर क्या हो जाएगा, फोर हो जाएगा, four by four by by यहाँ क्या थ्री, थ्री और थ्री का स्क्वायर क्या हो जाएगा, नाइन हो जाएगा। तो यहाँ से देखो फोर से फोर कैंसिल, वन बचेगा और थ्री टू जा थ्री थ्री जा नाइन, क्या हो जाएगा यहाँ से one by one, one by one by one by three. अब क्या ये थ्री ऊपर चला जाएगा तो क्या बचेगा one by one into three by one हो जाएगा। क्या आ गया three is to one, three is to three by one आ गया, मतलब आपका I one is to I two कितना आ गया sir, three is to one आ गया, थ्री इज टू वन कोई दिखा, ऑप्शन बी दिखा, ऑप्शन बी क्या हो जाएंगे, करेक्ट हो जाएगा। तो हमें क्या करना था, लेंथ और एरिया जो ये आपका रेडियस दिया था उसके रिस्पेक्ट से आर वन और are to निकाल लेना था। आर वन और are to निकालने के बाद फिर I one और आई टू निकालने के बाद, ठीक है, वी और आर वन के टर्म में I one निकाले, आई टू we और are to के टर्म में निकाल लिए, I one by I two कितना आ गया, R two by R one आ गया। Are to और आर वन का जो वैल्यू निकाले थे वो जाके पुट कर दिए, फिर कैलकुलेट किए तो मेरा क्या आ गया, I one by I two कितना आ गया, थ्री is to one आ गया। क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएंगे सर, ऑप्शन बी हो जाएगा। अब चलते हैं next question, question number 133। 133 आपका बोलता है क्या कि how many 400 ohm resistors are required to carry 5 ampere of current connected to two, two, two hundred volt line, कि कितना 4 ओम का रेजिस्टर्स रिक्वायर्ड है पैरेलल में, सब किसमें जुड़ा रहेगा, पैरेलल में, ठीक है, पैरेलल में जुड़ा रहेगा। कितना रे-, 4 ओम का रेजिस्टेंस को जरूरत है 5 एम्पियर करंट को कैरी करने के लिए, ठीक है। कितना से वोल्टेज, कितना वोल्टेज में कनेक्टेड है, पोटेंशियल डिफरेंस आपका विभवांतर कितना है, 200 वोल्ट है। तो आप क्या करते हैं सर, पहले यहाँ से पावर निकाल लेते हैं। तो ये आपका पैरेलल में वोल्टेज तो सेम होता है, जो आपका ये से होगा तो ये, तो P is equal to क्या हो जाता है sir, V I. P is equal to V I क्या हो जाएगा, V कितना है 200 इंटू करंट कितना है सर 5 एम्पियर, क्या हो जाएगा 200 इंटू 5 एम्पियर क्या हो जाएगा 1000, 1000 वाट हो गया, 1000 वाट हो गया। अब देखो क्या कि हम अभी आर ये क्या निकाल लेते हैं, एक पावर और निकालते हैं, और एक पावर और निकालते हैं पावर पी वन, ये हर एक रेजिस्टेंस के लिए पावर निकाल लेते हैं। तो इसका मान लेते हैं पी वन, पी वन मान लेते हैं, तो पी वन आपका जो निकलेगा sir, P one, P one जो निकलेगा वो क्या हो जाएगा, V square by R. Resistance पता है एक, एक रेजिस्टेंस का, और हमें पोटेंशियल डिफरेंस तो वही होगा पैरेलल में, तो वी स्क्वायर बाई क्या हो जाएगा, आर हो जाएगा, तो आर वन आर हो जाएगा। तो पी वी स्क्वायर कितना है सर आपका two hundred, two hundred into क्या हो जाएगा, टू हंड्रेड हो जाएगा। रेजिस्टेंस कितना है सर, चार सौ ओम का है, तो ये क्या हो जाएगा, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, टू टू जा फोर, फिर टू टू हंड्रेड जा क्या हो जाएगा आपका टू हंड्रेड। मीन्स कि पी वन मेरा कितना आ गया, पी वन मेरा कितना आ गया सर, पी वन मेरा कितना आ गया, हंड्रेड, हंड्रेड वाट आ गया। तो पैरेलल सर्किट में, पैरेलल सर्किट में पावर जो होता है सर, पावर वो पी इक्वल टू क्या हो जाएगा, आपके सभी पावर के समेशन हो जाते हैं, हर एक ईच पावर के आपके बराबर हो जाते हैं। तो P one plus P two plus P three plus dot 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 कहाँ एन तक, सबका यहाँ पे इक्वल है क्योंकि स-, कि फोर ओम रेजिस्टेंस, फोर हंड्रेड ओम का रेजिस्टेंस, तो क्या मान लेते हैं पी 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 क्या हो जाएगा, कहाँ तक चल जाएगा, एन तक जाएगा सर। कहाँ तक जाएगा, P one P two P one P one मान लेते हैं, कहाँ तक जाएगा, एन तक जाएगा, एन टर्म्स क्या हो जाएगा, एन पी वन हो जाएगा, क्या हो जाएगा, एन पी वन हो जाएगा। तो पी कितना है सर, पी अभी कितना निकाले, थाउजेंड वाट निकाले, थाउजेंड वाट निकाले। एन तो हमें नंबर ऑफ रजिस्टर्स तो पता करना है, तो एन तो निकालना है, इनटू एक रजिस्टर्स का पावर कितना है सर, हंड्रेड वाट, ये हंड्रेड वाट, तो क्या हो जाएगा, टू जीरो से टू जीरो कैंसिल, एन मेरा कितना आ गया आपका टेन। तो नंबर ऑफ कितना रजिस्टर्स यूज करेंगे, फोर ओम के रजिस्टर्स को पाँच एम्पियर करंट कैरी करवाने के लिए दो सौ बीस वोल्ट लाइन में आपका दस, दस रजिस्टर्स को यूज करेंगे सर, कितना दस। ऑप्शन क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। ऑप्शन क्या हो जाएंगे, डी हो जाएंगे। समझ में आ गया। अब चलते हैं next question, question number one hundred thirty four. Question number one hundred thirty four बोलता है, क्या बोलता है, express which of the following setups can be use to verify Ohm's law. कौन सेटअप्स ओम्स लॉ को वेरीफाई करने के लिए यूज करेंगे वो हमें एक्सप्रेस, तो हमें ये पता करना है कि आपका वोल्ट मीटर पैरेलल में होना चाहिए और एम मीटर आपका सीरीज में होना चाहिए, बस यही आपको देखना है। तो यहाँ से देखो आपका इसमें वो जो आपका ऑप्शन ए में है, तो ऑप्शन ए में अगर हम सर्किट बनाएंगे सर, हम सर्किट बनाएंगे तो एम मीटर आपका क्या सीरीज में जुड़ा हुआ है और दो रेजिस्टेंस, एक आपका वेरिएबल रेजिस्टेंस और एक आपका रेजिस्टेंस, ये आपका और एक रेजिस्टेंस आपका नीचे है, ऐसे आपका जुड़ा हुआ है। फिर आपका वोल्ट जो है वो पैरेलल जुड़ा हुआ है। कौन ऑप्शन, ऑप्शन इस तरह से आपका ये आपका ओम्स लॉ वेरीफाई करता है सर, ये आपका ओम्स लॉ वेरीफाई करता है। तो किसमें जुड़ा हुआ है आप देख लो, आप देख लो ऑप्शन ए वाला सही है, ऑप्शन ए वाला क्या है सही है, ऑप्शन ए वाला सही है, बाकी आपका सही नहीं है। देखो ए आपका किसमें जोड़ दिया, एक ही में पैरेलल में जोड़ गया, तो ये आपका सारा रेजिस्टेंस नहीं आया, तो ये आपका नहीं होगा, ये नहीं होगा। आपका भी देखो, भी किसमें जोड़ दिया है, आपका सीरीज में जोड़ दिया है, यहाँ पैरेलल में जोड़ने छोड़ के सीरीज में जोड़ दिया, तो ये भी आपका नहीं होगा। फिर आपका देखो यहाँ एम मीटर ऐसे जोड़ दिया और भी भी आपका क्या सीरीज में जोड़ दिया, भी आपका सीरीज में जोड़ दिया है और एम मीटर आपका कोई किसी एक के साथ जोड़ दिया है। पूरा करंट मेजर नहीं कर रहा, सिर्फ किसका ये वाला सर्किट का मेजर करेगा। समझ आ गया? तो कौन सही है मेरा? ऑप्शन ए सिर्फ सही है सर। समझ आ गया? अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 135। 135 बोलता है आपका, 135 बोलता है V I graph of experiment on series and parallel combination of two given resistors R one and R two shown below. कि आपका वी आई ग्राफ आपका एक्सपेरिमेंट सीरीज और पैरेलल कॉम्बिनेशन का दिया हुआ है, दो रजिस्टर्स का आर वन और are to का जो बिलो दिखाया गया ग्राफ, तो उससे हमें ये बताना है कि which graph is are correctly labelled, कौन ग्राफ सही है वो हमें बताना है। Only figure one, only figure two, both figure one and two figure two और नन ऑफ the above. तो देखो एक में यहाँ ऊपर इधर वोल्टेज आपका जो और ये आपका वाई एक्सिस में वो वोल्टेज है सर फिगर वन में, और आपका एक्स एक्सिस में जो है करंट है, ठीक है। तो यहाँ से देखो ये आपका सीरीज वाला है और ये आपका क्या पैरेलल है। तो पैरेलल में आपका क्या करंट, पैरेलल में जो रेजिस्टेंस होता है, इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस जो होता है वो क्या होता है, छोटा होता है। तो अगर आपका रेजिस्टेंस इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस अगर पैरेलल में छोटा होगा तो करंट वहाँ पे क्या होगा, मैक्सिमम होगा, करंट ज़्यादा होगा। तो कोई एक वोल्टेज पे अगर देखेंगे सर, कोई एक वोल्टेज पे देखेंगे, ठीक है, एक वोल्टेज पे देखेंगे तो करंट आपका जो होगा, करंट, करंट जो होगा वो आपका पैरेलल का ज़्यादा होना चाहिए एक वोल्टेज पे देखेंगे, और आपका सीरीज का कम होना चाहिए। तो देखो एक पॉइंट पे जब देख रहे हैं तो आपका पैरेलल का करंट ज़्यादा है और सीरीज का कम है। क्यों? क्योंकि करंट जो है सर, आपका करंट जो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल टू होता है किसका, रेजिस्टेंस का। जिसका रेजिस्टेंस कम होगा उसका करंट ज़्यादा होगा। तो पैरेलल में रेजिस्टेंस कम होता है, आरपी आपका लो होता है सर, लो होता है, और आर एस जो सीरीज वाला होता है वो आपका हाई होता है, ठीक है। तो अगर ज़्यादा होगा मैक्सिमम होता है, तो मैक्सिमम होगा सीरीज वाला में तो उसमें करंट आपका कम होगा और पैरेलल वाला में ज़्यादा होगा। तो देखो आपको दिख रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे I P जो है वो ग्रेटर होगा किससे, I S से। ये भी आपका सही है। तो ये आपका जो आपका दिया हुआ है ग्राफ, वो ग्राफ आपका सही है। फिर दूसरा फिगर देखो, दूसरा फिगर ए आपका वाई एक्सिस में करंट है सर, और आपका जो एक्स एक्सिस में है वो क्या है, वोल्टेज है। तो एक ही वोल्टेज, ये आपका पैरेलल है, ये आपका सीरीज है, तो वोल्टेज क्या सेम लेते हैं, सेम वोल्टेज पे, सेम वोल्टेज पे करंट देखेंगे, सेम वोल्टेज पे करंट देखेंगे तो करंट आपका क्या पैरेलल वाला में देखो ज़्यादा आ रहा है और ये वाला आपका जो सीरीज वाला में वो कम आ रहा है। <coughs> सॉरी, मानो कि ये दो एम्पियर है तो आपका पैरेलल वाला में सिक्स एम्पियर आ रहा है। तो इसी तरह आपका ये दो एम्पियर है तो आपका सिक्स एम्पियर आ रहा है, और वोल्टेज का मान लो टू ट्वेंटी वोल्ट पे है, वोल्टेज कितना है, 220 वोल्ट पे है, ठीक है। तो वोल्टेज मेरा कांस्टेंट है, वोल्टेज एक ही है लेकिन पैरेलल में तो यही होता है कि पैरेलल सर्किट में अगर वोल्टेज सेम है तो सीरीज वाला में करंट जो है पैरेलल में ज़्यादा होगा, पैरेलल में करंट ज़्यादा होगा और सीरीज में करंट आपका कम होगा, क्योंकि रेजिस्टेंस पे खेला है, रेजिस्टेंस का खेला है। सीरीज में रेजिस्टेंस ज़्यादा हो जाता है, सम कर देते ना डायरेक्टली, इसलिए। तो दोनों ग्राफ मेरा सही है सर, दोनों ग्राफ मेरा सही है। तो क्या हो जाएगा, both, both figure 1 and figure 2 are correctly labelled, ठीक है, दोनों सही है। आप चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 136। 136 बोलता है in the given circuit diagram reading in the voltmeter is. तो आपके जो रीडिंग होंगे वोल्ट मीटर में वो क्या होगा हमें बताना है सर। तो ये देखो तीनों रेजिस्टेंस किसमें कनेक्टेड है, मेरा ये वोल्टेज कितना दिया हुआ है सर, 10 वोल्ट दिया हुआ है, ठीक है, पोटेंशियल डिफरेंस। और मेरा क्या करंट निकालना है किसके, ये 6 ओम के रेजिस्टेंस के में क्या निकालना है, वोल्टेज। करंट तो सेम होगा सारे सर्किट में, करंट तो सेम होगा क्योंकि ये सीरीज में कनेक्शन में करंट वेरी नहीं करता, करंट आपका कांस्टेंट रहता है, वोल्टेज अलग अलग रेजिस्टेंस का अलग अलग होता है। तो हमें क्या निकालना है, जहां पे रीडिंग वो वोल्ट मीटर पे कितना रीडिंग करेगा वो हमें बताना है। तो सबसे पहले आर रेजिस्टेंस निकाल लेते हैं, आर निकाल लेते हैं सर। आर क्या हो जाएगा, सिंपली ऐड कर देंगे ना सीरीज में, क्या हो जाएगा two plus four plus six, क्या आ गया, क्या आ जाएगा 12 ओम आ जाएगा, 12 ओम आ जाएगा। तो आप सर्किट का, पूरा सर्किट का करंट निकाल लेते हैं। I equal to क्या होता है सर, we by are होता है। वी कितना दिया हुआ है, वी मेरा 10 वोल्ट दिया हुआ है, बाई are equivalent अभी कितना निकाले, 12 ओम निकाले सर, 12, आर इक्विवेलेंट कितना 12 निकाले। इसको आप डिवाइड करेंगे तो ये 5 आ जाएगा, ये क्या आ जाएगा 6 आ जाएगा, क्या आ गया फाइव बाई सिक्स एम्पियर आ गया, कितना आ गया फाइव बाई सिक्स एम्पियर आ गया। हमें वोल्टेज निकालना है, वोल्टेज निकालना है किसके क्रॉस, 6 ओम के क्रॉस। तो क्या फॉर्मूला होता है, आई इंटू आर सिक्स हो जाएगा, इसके क्रॉस निकाल रहे हैं तो आई कितना निकाले सर, फाइव बाई सिक्स निकाले, five by six into five by six ampere into R six कितना है, कितना ओम रजिस्टर है, 6 ओम का रजिस्टर है। तो 6 से 6 कैंसिल क्या हो गया, 5 वोल्ट लगेगा। मीन्स कि आपका 6 ओम के अक्रॉस कितना वोल्टेज रीडिंग देगा सर, आपका 5 वोल्ट देगा। क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएंगे, क्या हो जाएंगे, ऑप्शन सी हो जाएंगे। समझ में आ गया, समझ में आ गया। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 137। 137 आपको बोलता है क्या कि ए वायर ऑफ रेजिस्टेंस 8 ohm is bent in the form of close circle. कि एक आपका 8 ओम का रेजिस्टेंस है उसको क्या क्लोज सर्कल में बना दिया गया, मानो कि इस तरह का रेजिस्टेंस होगा, इसको किसको तरह सर्कुलर के टर्म पे बना दिया। तो what is the effective resistance between point A and point B, point A और पॉइंट बी के बीच में इफेक्टिव रेजिस्टेंस क्या होगा वो हमें निकालना है सर। पॉइंट बी और ए के बीच में क्या होगा वो हमें निकालना है। तो पूरा एंगल कितना है, ये 90 है, ये कितना हो जाएगा 270 हो जाएगा। तो आप 90 बाई 60 कितना में, 360 में, तो 90 डिग्री बाई 360 डिग्री, टोटल कितना है थ्री सिक्सटी और कितना है ninety, ninety by three sixty into क्या करेंगे, इंटू, इंटू क्या करेंगे, आर लेंगे सर, इंटू आर लेंगे तो क्या आ जाएगा आपका आर बाई फोर आ जाएगा, आर बाई फोर हो जाएगा। आर बाई फोर आ गया इधर वाला, ये कितना आर बाई फोर है, आर बाई फोर है तो अब इधर, इधर आर बाई फोर है तो इधर वाला निकालेंगे तो क्या करेंगे, आर से माइनस कर देंगे, आर से माइनस करेंगे R minus R by four क्या आ जाएगा आपका थ्री, आपका यहाँ एलसीएम फोर आ जाएगा, फोर यहाँ पे क्या आ जाएगा four R minus minus R क्या आ गया three R, three R by four हो गया, थ्री आर बाई फोर हो गया, थ्री आर बाई फोर आ गया, इधर किधर हो गया थ्री आर बाई फोर। अब इसको कन्वर्ट कर लेते हैं, तो कन्वर्ट कर लेते हैं तो क्या एक रेजिस्टेंस ये हो गया सर और एक रेजिस्टेंस ये हो गया, दोनों किसमें है पैरेलल में है, पैरेलल में एक इंड ए हो मान लेते हैं, एक बी, एक क्या है आर बाई फोर है और एक क्या है थ्री आर बाई फोर है, थ्री आर बाई फोर है। आप क्या करते हैं one by R, one by R equivalent parallel का क्या होता है one by R equal to one by R one plus one by R two होता है, one by R one plus one by R two होता है। क्या हो जाएगा वन बाई आर वन कितना है sir, one by R one है आर बाई फोर है, प्लस are to कितना है sir one by three R by four हो गया, थ्री आर बाई फोर हो गया। इसको लिखेंगे तो क्या हो जाएगा four by R, four by R plus क्या हो जाएगा four by four by three R हो जाएगा, ये फोर ऊपर चला जाएगा तो क्या फोर बाई थ्री आर हो जाएगा। ये दोनों में एलसीएम लेंगे तो क्या आ जाएगा सर थ्री आर आएगा, थ्री आर आएगा। अब आर इंटू थ्री आर ये क्या आ जाएगा आर इंटू थ्री आर, तो थ्री आर आएगा, फोर थ्री जा ट्वेल्व हो जाएगा, फिर three R into one three R तो plus four into one four हो जाएगा, क्या आ गया sixteen by sixteen by three R आ गया, सिक्सटीन बाई थ्री आर आ गया। मीन्स कि one by R is equal to क्या आ गया one by R is equal to मेरा आ गया, one by R is equal to क्या आ गया सिक्सटीन बाई थ्री आर आ गया। अब आगे देखते हैं, आप रेसिप्रोकल करते हैं, इसको रेसिप्रोकल करते हैं तो आर इज इक्वल टू क्या आ जाएगा sir, R is equal to मेरा आ जाएगा three R by sixteen, three R by sixteen. R की जगह पे कितना दिया होता है आठ ओम दिया होता है, आठ ओम रख देते हैं। आर की जगह पे कितना दिया होता है ए आर डैश मान लेते हैं, यहाँ पे नहीं कंफ्यूजन हो जाएगा, फिर कंफ्यूजन हो जाएगा तो आर डैश मान लेते हैं, ठीक है। तो ये आर डैश कितना थ्री आर, आर कितना माने थे एट, तो three into eight, three into eight by क्या हो जाएगा सिक्सटीन, तो एट टू जा क्या गया सिक्सटीन, क्या गया थ्री बाई टू ओम, क्या आया sir three by three by two ohm, three by two ohm. कोई दिखा ऑप्शन बी क्या हो जाएंगे करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन बी क्या हो जाएगा करेक्ट हो जाएगा। तो ये क्या करना था, जो एंगल दिया रहेगा उसको क्या थ्री सिक्सटी से जितना दिया रहेगा, मानो एक्स डिग्री दिया हुआ था, ये मानो एक्स डिग्री, तो एक्स बाय क्या करो थ्री सिक्सटी कर दो, एक्स बाय थ्री सिक्सटी कर दो और जो इंटू आर कर दो, एक निकल जाएगा, दूसरा क्या करो आर से R minus X by three sixty into R कर दो, ऐसे आपको निकाल लोगे, दो रेजिस्टेंस हो गया, दोनों को पैरेलल में, फिर पैरेलल वाला फॉर्मूला यूज करके निकाल दो और बाकी आर के टर्म में आएगा, आर जितना दिया रहेगा वो आर का वैल्यू पुट कर दो, बाकी आप सॉल्व करके निकाल लो, ये आंसर आ जाएगा। समझ आ गया, बहुत ईजी था। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 138। 138 बोलता है an electric heater is rated 1 kilowatt. एक इलेक्ट्रिक हीटर का जो पावर है सर वो कितना है, 1 किलो वाट है, 1 किलो वाट है। मीन्स कि 1 किलो वाट मतलब कितना वाट में चेंज करेंगे तो क्या हो जाएगा, 1000 वाट है, 1000 वाट है। Calculate the heat produce per hour, per hour में कितना हीट प्रोड्यूस करेगा, मतलब कि टाइम कितना, एक घंटा में, एक घंटा में कितना हीट प्रोड्यूस करेगा ये हमें बताना है सर। एक घंटा में कितना, तो 1 आवर में कितना हो जाता है आपका thirty six hundred, thirty six hundred, thirty six hundred second होता है। तो आपका हीट बराबर हो जाएगा एच बराबर power into time, power into time. तो पावर कितना है सर, थाउजेंड, आपका 1000 वाट है, 1000 वाट है, और आपका ये कितना टाइम कितना है सर, 3600 सेकेंड है। दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या जाएगा, thirty six hundred into thirty six hundred into वो थाउजेंड को क्या लिख सकते हैं, टेन का पावर 3। तो आपका कितना आ जाएगा, आपका 3600 इंटू टेन का पावर 3 जूल आ जाएगा। क्या आ जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएंगे सर। क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएगा। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 139। 139 बोलता है क्या, S I unit of resistivity. ठीक है, एस आई यूनिट रेजिस्टिविटी का एस आई यूनिट क्या होता है, ओम मीटर होता है। क्या होता है सर, ओम मीटर होता है। क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे, ऑप्शन डी हो जाएंगे, ऑप्शन डी हो जाएगा। अब आता है नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका बोलता है 140, 140 आपका बोलता है क्या कि two heaters A and B rated 200 watt at 220 volt. A का जो रेटेड है, ए बल्ब का हीटर्स का वो 200 वाट है 220 वोल्ट पे, और बी हीटर जो है वो 40 watt at 220 volt respectively, are connected in parallel. दोनों किसमें कनेक्शन है सर, पैरेलल में कनेक्शन है। टू, 220 वोल्ट सप्लाई, वो किसमें कितना सप्लाई का पोटेंशियल डिफरेंस लगा हुआ है, 220 वोल्ट लगा हुआ है supply. Calculate current drawn by heater B, तो हीटर बी के द्वारा कितना करंट होगा वो हमें निकालना है सर। तो पावर, तो पावर में दिया हुआ है पी वन, किसका, हीटर बी के द्वारा कितना करंट, तो P B is equal to क्या हो जाएगा, P B is equal to हो जाएगा, पावर तो पता चल गया, P B is equal to हो जाएगा V I, V I, I B, I B में करंट जितना है वो निकल जाएगा। तो I B is equal to क्या आ जाएगा sir, power of, power of heater B by potential difference, potential difference तो सेम है, तो पावर कितना हो जाएगा, पावर ऑफ बी कितना 40 है बाय, बाय 220 वोल्ट।
ए जीरो से एक जीरो कैंसिल, आपका ए टू टू जा फोर और एलेवन टू जा एल ट्वेंटी टू, क्या आ गया टू बाई एलेवन आ गया सर, टू बाई एलेवन आ गया, टू बाई एलेवन आ गया। उसको आप डिवाइड करेंगे तो क्या आ जाएगा zero point one eight one eight two ampere आ जाएगा, zero point one eight two ampere आ जाएगा। क्या आ जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे, ऑप्शन सी हो जाएगा। क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएगा। समझ आ गया। अब आता है next question, question number 141। 141 बोलता है क्या कि in a small electric plant at your home, आपके घर पे एक स्मॉल इलेक्ट्रिक प्लांट है जिसमें 45 किलो जूल एनर्जी जनरेट हो रहा है। कितना, 45, एनर्जी कितना जनरेट हो रहा है, 45 किलो जूल, 45 किलो जूल। इसको चेंज करेंगे जूल में तो कितना आ जाएगा, पैंतालीस इंटू पैंतालीस into one thousand, one thousand joule हो जाएगा। ठीक है। Then how long you can power a इंसा incandescent bulb of 45 watt, 45 watt approximately. तो कितने समय तक 45 वाट का अगर बल्ब आप यूज कर रहे हैं तो अप्रोक्सीमेटली पावर कितना, 45 वाट के बल्ब को तो कितने लंबे समय तक आप एनर्जी को यूज कर सकते हो, ये हमें बताना है, ये हमें बताना है। तो इनर आपको क्या होता है, पावर बराबर सर, पावर बराबर क्या होता है, एनर्जी बाय टाइम होता है। तो हमें क्या पावर पता है, एनर्जी पता है, हमें क्या निकालना है, टाइम निकालना है। तो टाइम बराबर क्या हो जाएगा, यहाँ से एनर्जी बाय पावर हो जाएगा, एनर्जी बाय पावर हो जाएगा। एनर्जी कितना दिया हुआ है, पैंतालीस, पैंतालीस इंटू पैंतालीस इंटू थाउजेंड, पैंतालीस इंटू थाउजेंड जूल दिया हुआ है बाय आपका पावर कितना दिया हुआ है सर, 45 वाट दिया हुआ है। तो 45 से 45 क्या हो गया, कैंसिल हो गया, कट गया, क्या बचा टाइम, 1000 सेकेंड बच गया। 1000 सेकेंड में इतना एनर्जी यूज हो जाएगा सर। 45 वाट का बल्ब का यूज करेंगे तो 45 किलो जूल एनर्जी 1000 सेकेंड में खत्म हो जाएगा। मीन्स कि 1000 सेकेंड में अगर इसको हम टाइम किसमें मिनट में चेंज करें, मिनट में ऑप्शन है तो मिनट में चेंज करेंगे तो क्या हो जाएगा, आपको 60 से डिवाइड करना पड़ेगा। किसे, 60 से डिवाइड करना पड़ेगा सर। और जब एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, हंड्रेड बाई सिक्स जब डिवाइड करोगे तो आपका आएगा sixteen point six seven, sixteen point six seven seven minute आएगा। इसको जब डिवाइड करोगे तो क्या आ जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएंगे सर। अब आता है नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 142। 142 बोलता है आपका क्या A student obtained following graph, एक स्टूडेंट जो है फ्लोइंग ग्राफ ऑब्टेंड किया। So resistance of resistors is, resistors का रेजिस्टेंस क्या होगा ये हमें बताना है। तो कोई एक आपका लिखो वोल्ट और आपका करंट कितना दिया, करंट किसमें दिया मिली एम्पियर में। मिली एम्पियर मतलब एक मिली एम्पियर मतलब टेन का पावर माइनस थ्री एम्पियर हो, मैं टेन का पावर माइनस थ्री एम्पियर होगा। One milli ampere is equal to क्या हो जाएगा आपका टेन का पावर, टेन का पावर माइनस थ्री एम्पियर होंगे। ठीक है, तो यहाँ से देखो वोल्टेज कोई एक पॉइंट पे उठाते हैं, इस पॉइंट का, इस पॉइंट का उठाते हैं तो आपका जो वोल्टेज है सर यहाँ पे क्या आपका चार है, क्या ले लेते हैं we equal to चार ले लेते हैं और आई कितना ले लेते हैं, आई आपका टू मिली एम्पियर ले लेते हैं। इसके पॉइंट पे यही है ना, ये पॉइंट पे देखो यहाँ पे कट कर रहा है तो टू मिली एम्पियर लेते हैं। टू मिली एम्पियर को क्या लिख सकते हैं, two into two into ten का पावर माइनस थ्री एम्पियर लिख सकते हैं सर। क्या निकालना है, रेजिस्टेंस निकालना है। तो आर इक्वल टू क्या होता है, पोटेंशियल डिफरेंस बाय करंट होता है। तो पोटेंशियल डिफरेंस कितना है सर आपका चार है, बाय करंट कितना है सर टू इंटू टेन का पावर, टेन का पावर माइनस थ्री है। तो ये टू टू जा क्या हो गया, फोर हो गया, फोर हो गया, टेन का पावर माइनस थ्री है तो नीचे डिनोमिनेटर में ऊपर में जाएगा तो क्या हो जाएगा, टू इंटू टेन का पावर थ्री हो जाएगा, प्लस में, प्लस में हो जाएगा। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, two into two into ten का वन थाउजेंड, वन थाउजेंड हो जाएगा। तो ये आपका किसमें ओम में है सर, किलो ओम में चेंज करेंगे तो क्या हो जाएगा, टू किलो ओम हो जाएगा, टू किलो ओम हो जाएगा, टू किलो ओम हो जाएगा। क्या दिखा आपका ऑप्शन बी दिखा, ऑप्शन बी क्या हो जाएंगे, करेक्ट हो जाएंगे सर। तो इस ग्राफ से एक पॉइंट पे जहां कट कर रहा है वहां पे वाला एक पोटेंशियल डिफरेंस उठा लेते, करंट उठा लेते, फिर उसके बाद क्या करते, रेजिस्टेंस निकाल देते फॉर्मूला यूज करके। ठीक है, अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 143। 143 बोलता है which one of the following is not true about properties of magnetic field lines. Magnetic field lines के प्रॉपर्टी के रिगार्डिंग कौन सही नहीं, एक सही नहीं है वो हमें बताना है। तो they come out from north pole, north pole से बाहर निकलता है सर, मैग्नेट्स में जो है magnetic field lines north pole से बाहर निकलता है और साउथ पोल में इंटर करता है, इंटर करता है and go into south pole, सही है। दे फॉर्म क्लोज लूप, हाँ ये आपका क्लोज लूप बनाता है, बाहर में नॉर्थ पोल से साउथ पोल और अंदर में साउथ पोल से नॉर्थ पोल की तरफ होता है, ये क्लोज लूप बनाता है sir. They intersect when दो मैग्नेट आर केप्ट, जब दो मैग्नेट को रखे तो इंटरसेक्ट करता है, नहीं, ये आपका इंटरसेक्ट नहीं करता। कौन ऑप्शन गलत है, ऑप्शन सी आपका सही नहीं है सर, ये आपका। They are closely spaced in the region of strong magnetic field, जहां पे स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड होगा वहां पे उसका मैग्नेटिक फील्ड लाइंस ज़्यादा क्लोज होंगे, ये भी पॉइंट आपका सही है। कौन पॉइंट सही नहीं है, दे इंटरसेक्ट, जब दो मैग्नेट को अगर साथ में रखते तो ये इंटरसेक्ट, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस कभी इंटरसेक्ट नहीं करता है सर। क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी आपका गलत है। अब आता है नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 144। 144 आपका बोलता है 144 बोलता है in an experiment a current carrying conductor is kept parallel to the magnetic needle on a compass. कि एक आपका कहीं एक्सपेरिमेंट में करंट कैरिंग कंडक्टर है उसको मैग्नेटिक नीडल के पैरेलल रख दिया जाता है। किसका? मैग्नेटिक नीडल के पैरेलल रख दिया जाता है। If the current, if the direction of current is from south to north, मानो कि ये आपका नॉर्थ है सर, ये आपका साउथ है सर, और आपका, ठीक है, आपका राइट में ईस्ट है, ठीक है, राइट में ईस्ट है सर, और आपका, आपका, अ, अ, ये इधर आपका वेस्ट है लेफ्ट में। तो यहाँ से आपका करंट किधर से किधर जा रहा है? साउथ टू नॉर्थ जा रहा है, कि नीचे से ऊपर आपका ये मानो मैग्नेटिक आपका ये कंडक्टर है, करंट जो है साउथ से नॉर्थ जा रहा है, साउथ से नॉर्थ जा रहा है। यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड रखा हुआ है, मैग्नेटिक नीडल रखा हुआ है, इस तरह का मैग्नेटिक नीडल उसके पैरेलल रखा हुआ है। आप बोला कि जैसे करंट फ्लो कर रहा है तो आप क्या करोगे, करंट निकालने के लिए मैग्नेटिक फील्ड लाइंस जब नॉर्थ, साउथ से नॉर्थ जा रहा है सर, तो आपका थंब के direction, Maxwell right hand thumb rule से करंट का डायरेक्शन, ये मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन निकालोगे। आपके थंब के डायरेक्शन में करंट का डायरेक्शन होगा और आपका कर्ली फिंगर जो है, कर्ली फिंगर जो है वो किधर होगा, कर्ली फिंगर आपका एंटी क्लॉकवाइज आ रहा होगा, एंटी क्लॉकवाइज आपका आ रहा होगा, ठीक है, एंटी क्लॉकवाइज आ रहा होगा। तो आप देखो ये जो आपका कुछ इस तरह का जा रहा है, करंट का डायरेक्शन, ये सॉरी मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन इस तरह का होगा। तो मैग्नेटिक फील्ड नीडल्स जो है सर वो पहले कैसे इस तरह इधर किधर, ये आपके वेस्ट की तरफ क्या करेगा, झुकेगा, ये वेस्ट की तरफ क्या करेगा, ये नीडल टर्न करेगा, किधर, वेस्ट की तरफ। तो नॉर्थ पोल जो नीडल होगा, नीडल का नॉर्थ पोल जो होगा वो किधर, वेस्ट की तरफ क्या करेगा, वो, आ, टर्न्स करेगा। तो आपका जो हो जाएगा north pole of the needle turns toward किधर, वेस्ट की तरफ, क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएंगे सर, ऑप्शन ए हो जाएगा। जो नॉर्थ पोल है किधर टर्न करेगा, आपके वेस्ट के डायरेक्शन में, क्योंकि आपका जो मैग्नेटिक फील्ड का जो कर्ली फिंगर होगा वो नीचे से ऊपर आएगा, तो आपका जो मैग्नेटिक नीडल पहले क्या जाएगा, वेस्ट की तरफ जाएगा, वेस्ट की तरफ आपका टर्न करेगा, क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएंगे। समझ में आ गया। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 145 कि for a long straight current carrying wire the strength of magnetic field, कि एक आपका long straight current carrying wire है उसमें स्ट्रेंथ जो मैग्नेटिक फील्ड का स्ट्रेंथ है वो किस पे किस पे डिपेंड करता है, आपका करंट का डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है सर, और इन्वर्सली प्रोपोर्शनल टू डिस्टेंस। मानो कि ये आपका करंट कैरिंग कंडक्टर है, स्ट्रेट करंट कैरिंग कंडक्टर है, इसमें करंट आई है और ये जितना दूरी जाएंगे इससे, ठीक है, वायर से जितना दूरी पे जाएंगे तो वो आपको मेरा मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रेंथ क्या होगा, डिक्रीज करेगा। तो ये आपका डिस्टेंस पे भी डिपेंड करेगा, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल टू क्या होता है, डिस्टेंस, और डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू करंट होता है स्टेट, ठीक है, directly proportional to magnetic field directly proportional to current होता है और इन्वर्सली प्रोपोर्शनल टू क्या होता है, distance from the distance, distance कि वायर से जितना दूरी जाएंगे उतना मैग्नेटिक फील्ड मेरा कम होगा और करंट जितना ज़्यादा होगा उतना ही ज़्यादा मेरा मैग्नेटिक फील्ड होगा। तो क्या हो जाएगा, option is depend on the nature of the material of the wire, नहीं, ये nature of the material, material क्या चीज़ का बना उस पर डिपेंड नहीं करता। Is directly proportional to current, 2 सही है। Is inversely proportional to distance, 3 भी सही है। तो क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएगा, 2 एंड 3 आर करेक्ट, ऑप्शन सी सही हो जाएंगे। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 146। 146 बोलता है the direction of the force on a current carrying wire placed in a magnetic field depends on. जो आपके करंट कैरिंग वायर में, ठीक है, एक आपका डायरेक्शन ऑफ जो फोर्स मैग्नेटिक फील्ड में, ठीक है, मैग्नेटिक फील्ड में जो करंट कैरिंग वायर प्लेस्ड किया गया है उसका फोर्स किसकी डायरेक्शन, जो फोर्स का डायरेक्शन है उस पर किस पे डिपेंड करता है। तो डायरेक्शन ऑफ फील्ड और आपका as well as direction of current, ये दोनों पे डिपेंड करता है सर। डायरेक्शन ऑफ फोर्स निकालने के लिए डायरेक्शन ऑफ फोर्स अगर निकाल रहे हैं तो ये आपका किस पे किस पे डिपेंड करता है, दोनों पे डिपेंड करता है, आपका direction of, direction of magnetic field और डायरेक्शन ऑफ करंट दोनों पे डिपेंड करता है सर। तो क्या हो जाएगा, it depends on direction of current as well as direction of field. कौन दिख रहा है, ऑप्शन सी दिख रहा, ऑप्शन सी पे डिपेंड सही होगा। वो करंट के डायरेक्शन पे भी डिपेंड करता है और फील्ड के डायरेक्शन पे भी डिपेंड करता है। कौन, फोर्स का डायरेक्शन। अब आता है नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 147। 147 बोलता है an electric fuse is based on. Electric fuse आपका किस पे बेस्ड है सर, ये आपका हीटिंग इफेक्ट ऑफ करंट पे बेस्ड है। कौन ऑप्शन हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएगा। इलेक्ट्रिक फ्यूज जो है वो आपका करंट के हीटिंग इफेक्ट पे बेस्ड है सर, वो उस पर काम करता है। अब आता है 148। 148 आपका बोलता है क्या कि the purpose of glass cover on top of a box type solar cooker is. Solar cooker के बॉक्स के ऊपर एक आपका ग्लास कवर का पर्पस क्या होता है, ग्लास कवर लगाया जाता है, उसका पर्पस, उसका काम क्या है वो हमें बताना, उद्देश्य क्या है क्या हमें बताना है। तो ये क्या करता है सर, जो आपकी ग्लास लगाया जाता है वो सोलर कुकर में, वो जो लाइट उससे इंटर कर गया उसे बाहर नहीं जाने देता है। मीन्स कि वो reduce is to reduce heat loss by radiation. Radiation के द्वारा जो हीट लॉस होगा उसको क्या करता है, रिड्यूस करता है, कम करता है। कौन, ग्लास कवर जो सोलर कुकर में लगा हुआ है वो। तो क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी हो जाएंगे, ऑप्शन डी हो जाएगा।
अब आता है next question, question number 149। To work properly wind electric generator used wind speed of at least about, ठीक है, आपको विंड इलेक्ट्रिक जनरेटर को वर्क करने के लिए मिनिमम विंड स्पीड कितना होना चाहिए, तो ये 15 किलोमीटर पर आवर होना चाहिए। कितना होना चाहिए, 15 किलोमीटर पर आवर होना चाहिए। क्या जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएंगे सर। क्या हो जाएंगे, ऑप्शन बी हो जाएंगे। अब आता है नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन 150, 150 बोलता है which energy from the flowing are derived from the sun. कौन एनर्जी इसमें है जो सन से ड्राइव्ड किया गया वो हमें बताना है। तो विंड एनर्जी आपका, न्यूक्लियर एनर्जी आपका ड्राइव नहीं किया गया है, विंड एनर्जी आपका किया गया है, बायोमास एनर्जी आपका सन का ड्राइव्ड है, ठीक है, ओशियन थर्मल एनर्जी आपका सन का ड्राइव्ड है। तो क्या हो जाएगा आपका 4 2 3 ऑप्शन सी हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे, ऑप्शन सी जो है सर वो आपका सन का, सन्स एनर्जी का ड्राइव्ड है, ठीक है, वो आपका सन एनर्जी का ड्राइव्ड है। तो इस तरह से हम देखिए सारे क्वेश्चंस फिजिक्स के जितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे प्रीवियस ईयर के 2018 का, वो मैं आपको करवाने करवाए। प्लीज़ आप एक वीडियो को जरूर देखें, अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक जरूर कर दें और शेयर जरूर कर दें, सब्सक्राइब कर दें। Thank you.